नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स और मैं हूं सौरभ। मैं आपके साथ आज डिस्कस करने वाला हूं algebra बीजगणित। ये Part 3 वीडियो है। तो पार्ट 1 पार्ट 2 वीडियो में जो सीखा वो चीजें तो अप्लाई होंगी, लेकिन इस Part 3 वीडियो में खास हम ये फॉर्मूले के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। और लेटेस्ट पैटर्न के सवाल जो SSC में बन रहे हैं वो इसी फॉर्मूले के ऊपर बन रहे हैं, जो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि सारी नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। अगर नोटिफिकेशन नहीं भी मिल रहा है तो आप इस चीज का ध्यान रखिए, दोपहर के 12 बजे, शाम के 5 बजे दो लेक्चर्स आपको डेली बेसिस पे प्रोवाइड हो रहा है। 12 बजे वाले शिफ्ट में रीजनिंग maths का लेक्चर, इवनिंग वाले शिफ्ट में आपको जीएस और इंग्लिश का लेक्चर प्रोवाइड हो रहा है, तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं भी मिला तो भी आप यहां पर आकर चेक कर लेंगे। टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम ग्रुप दोनों पर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पे भी आपको सारी नोटिफिकेशन जाती हैं। ग्रुप में आप इसलिए ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि लेक्चर से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस आपको पूछना है या आपको वीकली बेसिस पे जो प्रैक्टिस शीट्स प्रोवाइड हो रहे हैं 100 क्वेश्चन का, उससे भी रिलेटेड कोई भी सवाल आपको पूछना है, आप टेलीग्राम ग्रुप डिस्कशन ग्रुप में आप जुड़ सकते हैं। वहां पे हम आपसे सारी चीजें डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, चलिए अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। जैसे कि मैंने आपको बताया है, इस वीडियो में मैं जो खास कवर करूंगा वो ये है, ठीक है, इस फॉर्मूले को। लेकिन इस फॉर्मूले को डिस्कस करने के पहले एक दो सवाल मैं रिवीजन के तौर पे पार्ट 1 और पार्ट 2 से जो मैंने देख आपसे डिस्कस किया, खासतौर से पार्ट 2 में एक दो सवाल मैं ले लेता हूं ताकि एक रिवीजन के तौर पे हो जाएगा कि पार्ट 2 में हमने जो सीखा उसको कैसे अप्लाई करना है। जैसे कि पहला सवाल देखते हैं आज के इस लेक्चर में। देखिए a plus B plus C का मान दिया हुआ है 9, A B plus B C plus C A जो है ये 26 है, और आपको दिया है कि a cube plus B cube का मान 91, b cube plus C cube का मान 72, c cube plus A cube का मान 35। Then what is the value of A B C? A B C का वैल्यू आपको निकालने को कहा गया। अब देखिए यहां से इसको सॉल्व करें तो कैसे करें। एक चीज हम जानते हैं कि a cube plus B cube plus C cube, सारे फॉर्मूले यहां पर जो दिख रहे हैं, इसको कनेक्ट करने का एक फॉर्मूला यह है कि माइनस थ्री ए बी सी बराबर होता है a plus B plus C, ठीक है, और यहां पर आगे आ जाएगा a square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C, यही आएगा। अब देखिए यहां से आपको क्या क्या दिया है, a plus B plus C का मान दिया हुआ है, A B plus B C plus C A का मान दिया हुआ है, लेकिन a square plus B square plus C square का मान नहीं दिया। A cube plus B cube का प्लस सी क्यूब का मान जो है वो इनडायरेक्टली आपको दिया हुआ है, जिससे कि आप यहां पर कैलकुलेट कर सकते हैं कि a cube plus B cube plus C cube का मान क्या है, ठीक है। और साथ में आपको यहां पर a square plus B square plus C square का मान नहीं दिया। तो देखिए लास्ट वाले क्लास में हमने देखा था कि a square plus B square plus C square को क्या लिखा जा सकता है, इस पर्टिकुलर वैल्यू को क्या लिखा जा सकता है, a square plus B square plus C square को क्या लिखा जा सकता है। हमने देखा था a plus B plus C whole cube whole square minus of two into A B plus B C plus C A.
ये हमने देख के रखा हुआ है। तो जब हमारे पास इसका मान नहीं है तो क्यों ना हम इस चीज को यहाँ पर एलिमिनेट ही कर दें इस फॉर्मूले में। तो A square plus B square plus C square जो है इसके जगह पे मैं ये डाल देता हूं। तो एक्चुअली ये जो सेकेंड ब्रैकेट है इसको हम और एक तरीके से मॉडिफाई करके लिख सकते हैं इस तरीके से डायरेक्टली। क्या लिख सकते हैं, तो यहां पर लिख सकते हैं A plus B plus C का होल स्क्वायर और माइनस का थ्री होगा यहां पर और A B plus B C plus C, ठीक। क्योंकि देखिए हमारे पास A square plus B square plus C square नहीं था, तो हम डायरेक्टली इसका स्क्वायर माइनस थ्री टाइम्स कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी माइनस वन टाइम तो था, और जब फॉर्मूला मॉडिफाई कर रहे थे तो यहाँ माइनस टू टाइम्स आता है, माइनस टू और माइनस वन टाइम दोनों जुड़ेगा तो माइनस थ्री टाइम्स हो जाएगा ये वाला वैल्यू। क्लियर। चलिए अब देखिए यहां से A cube plus B cube plus C cube का मान कैसे निकालें। देखिए ये वाला जो पैटर्न है ये आपको कई बार, आपको algebra ही नहीं नॉर्मल एवरेज में भी और अलग-अलग सवालों में इस तरीके के पैटर्न बन जाते हैं, जहां पर A cube plus B cube अलग दिया हुआ है, A cube plus B cube कितना है 91, ठीक है, और B cube plus C cube कितना है तो B cube plus C cube है 72, ठीक, और यहां पर C cube plus A cube कितना है तो C cube plus A cube है 35। तो डायरेक्टली यदि आपको A cube plus B cube plus C cube चाहिए तो क्या करना है, तीनों को जोड़ के आधा कर देना है, तीनों को जोड़ के आधा कर देना है। टाइम एंड वर्क में भी इस तरीके का एक्सप्रेशन आता है कभी-कभी, ठीक है। तो तीनों का वैल्यू सम चाहिए तो यहां पर तीनों चीजों को जोड़ देंगे, तो ए क्यूब दो बार है, बी क्यूब भी दो बार है, सी क्यूब भी दो बार है, मतलब twice A cube plus B cube plus C cube का वैल्यू आता है जो कि है इन तीनों का सम। तो डायरेक्टली आपको A cube plus B cube plus C cube चाहिए, ये मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा है, लेकिन अगर आपको directly A cube plus B cube plus C cube चाहिए तो तीनों को जोड़ के आधा कर लीजिए। तीनों को जोड़ेंगे कितना आएगा, आठ आ रहा है, ठीक है, तीन प्लस सात दस हो गया, दस प्लस नौ करोगे तो उन्नीस आ रहा है, ठीक। इसको यदि मैं दो से काट दूं तो निन्यानवे हो गया, नाइनटी नाइन, ठीक। तो ये चीज जो है आप डायरेक्टली यहां लिख सकते हैं कि इसका मान तो है भैया 99, ठीक, माइनस थ्री एबीसी। अब आपको जो है एबीसी का ही मान निकालना था, मैं इस चीज को अब यहां से हटा देता हूं, और a plus B plus C का मान अभी अभी हमने देख लिया कि दिया हुआ है सवाल में 9, ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा 9 का square minus three into A B plus B C plus C A, three minus three A B plus B C plus C A, जिसका मान यहां पर दिया हुआ है 26, तो यहां पर आ जाएगा भाई 26, ठीक। तो बताइए भाई टोटल कितना हो गया, एबीसी का मान निकल जाएगा यहां से 99 है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ये कितना हो जाएगा 81 माइनस 78, ये कितना है भाई 81 माइनस 78, जिसका वैल्यू हो जाएगा 3, मतलब इस ब्रैकेट की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, यहां पे मैं लिख सकता हूं 3, ठीक। और 3 है तो इस 3 से इस 3 को और इसको काटेंगे तो 33 बन जाएगा, मतलब 33 माइनस एबीसी का मान जो है ये कितना है 9 है, तो एबीसी का मान कितना हो गया, एबीसी का वैल्यू हो जाएगा 33 माइनस 9 यानी 24, ठीक है। तो कुछ चीजों को यहां पर आप ओरली कर सकते हैं, मेंटल कैलकुलेशन कर सकते हैं, माइंड में चीजों को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को आप याद रखिए, जितना ज्यादा आप माइंड में कैलकुलेशंस को करेंगे उतना ज्यादा आपको पेन कम चलाने की जरूरत पड़ेगी, यहीं से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक।
तो इस फॉर्मूले को एक और तरीके से जो लिखना है वो आप इस तरीके से भी नोट कर लीजिए। हमने पिछले क्लास में ये वाला फॉर्मेट नहीं सीखा था, तो उसको मैं यहाँ नोट डाउन करवा लेता हूं आप लोग को कि अगर हम यहाँ पर a cube plus b cube plus c cube की बात कर रहे हैं, ठीक, इसको आप यहाँ पर इस तरीके से भी अरेंज कर सकते हैं कि अगर आपके पास a square plus b square plus c square नहीं दिया हुआ है तो आप इसमें ऐसे भी इसको नोट डाउन कर सकते हैं कि यहां से अगर a plus b plus c है, क्या दिया हुआ है, अगर सवाल में दिया हुआ है a plus b plus c हमें दिया हुआ है, ठीक, a plus b plus c, और अगर a square plus b square plus c square नहीं दिया तो क्या कर देंगे, a plus b plus c का होल स्क्वायर, ठीक है, और माइनस का थ्री टाइम्स कर लेंगे इसको into a b plus b c plus c a, ठीक। ये हमने लास्ट क्लास में कवर किया था, लेकिन इस फॉर्मेट में लिखना भी आप सीख लीजिए कि directly a plus b plus c का whole square minus three A B, A B into B C into C A करने पर भी यही आता है, ठीक। तो तीन फॉर्मूले, पहला ये वाला, दूसरा ये वाला, और इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हैं माइंड में। चलिए आते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब यहां से दिया हुआ है कि आपको x y plus y z plus z x का वैल्यू चाहिए, x plus y plus z का मान दिया है, x cube plus y cube plus z cube का मान दिया है, एक्स वाई जेड का मान दिया हुआ है। तो एक बार फिर से मैं इसी फॉर्मूले का यूज करूंगा जो मैंने आपको अभी अभी बताया। डायरेक्टली आप क्या देख रहे हैं कि एक्स क्यूब है, ठीक है, प्लस वाई क्यूब है, प्लस जेड क्यूब है। तीनों चीजों को कनेक्ट करने के लिए यहां पर जो फॉर्मूला हमको यूज करना पड़ेगा वो इसी का फॉर्मूला यूज करना होगा। और इसका फॉर्मूला आपने अभी अभी देख लिया, यह है x plus y plus z, ठीक है, और आगे वाले टर्म में x square plus y square plus z square दिया ही नहीं है और आपको फाइंड करने बोल रहा है x y plus y z plus z x. तो यहां पर अगले ब्रैकेट में मैंने आपको क्या बताया है, आप इसको इस तरीके से याद रखिए, x plus y plus z का होल स्क्वायर और माइनस में आ जाएगा three times x y plus y z plus z x, ठीक, इस तरीके से आप इसको नोट डाउन करके रखिए। अब देखिए हमें जो वैल्यू फाइंड करना है वो है ये वाला वैल्यू, हमें जो वैल्यू फाइंड करना है वो है ये वाला वैल्यू। तो इस चीज को मैं थोड़ी देर के लिए कोई और वेरिएबल मान लेता हूं ताकि बार-बार इतना बड़ा चीज हमें लिखने की जरूरत ना पड़े। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं इसे मान लेता हूं ए, कैपिटल ए मान लेते हैं, ठीक है, कैपिटल ए। तो इसके जगह पे मैं क्या लिख लेता हूं, कैपिटल ए। मुझे जो कैलकुलेट करना है वो ये वाला वैल्यू है, तो मैं इसको कैपिटल ए मान लेता हूं और हम इसी चीज को अभी कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो सारी चीजें हैं हमारे पास, सारी चीजें हैं। X cube plus y cube plus z cube का मान कितना दिया हुआ है, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है तेरह, इसका वैल्यू दिया हुआ तेरह, माइनस एक्स वाई जेड का मान दिया हुआ है वन, तो ये माइनस का थ्री हो गया, ठीक, is equal to x plus y plus z का मान कितना दिया हुआ है, x plus y plus z का मान दिया हुआ है वन दिया हुआ है, तो ये हो गया वन, ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा one minus three a, one minus three a. बताइए कैलकुलेटिव है क्या सवाल? ये बन जाएगा भाई दस बराबर वन माइनस थ्री ए, मतलब थ्री ए का वैल्यू कितना है, तो थ्री ए का वैल्यू है एक माइनस दस, यानी माइनस का नौ हो जाएगा, तीन से काटोगे तो यहां बन जाएगा माइनस का थ्री, मतलब ए का मान कितना आ गया, माइनस थ्री हो गया, ठीक। यहां तक समझ में आ गई बातें, कैसे हमें इसको सॉल्व करना है, क्लियर?
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर मैंने दो क्वेश्चंस ले लिए जो कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में कवर कराए थे। अब मैं आता हूँ आज के इस नए पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस में जो कि आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, ठीक है। और आजकल लेटेस्ट पैटर्न में ये क्वेश्चंस जो है आपके एग्जाम में बार-बार आ रहे हैं और आपको तंग कर रहे हैं। तो मैं इसको पहले सिंप्लीफाई कर लेता हूं आपके लिए, ठीक है। इसके कॉन्सेप्ट को हम जान लेते हैं, फिर वापस आते हैं, इस सवाल को लगाते हैं, ठीक है। चलिए, तो देखिए आप पहला फॉर्मूला आप नोट करके रखिए, पहले तो आप फॉर्मूला लिख लीजिए, फिर मैं इसका प्रूफ भी आपको बता दूंगा। फॉर्मूला आप लिख लेंगे कि x के घात चार प्लस y के घात चार plus x square y square का जो फॉर्मूला होता है ये होता है भाई x square plus y square plus x y, और इसका आगे हो जाता है x square plus y square minus x y, ठीक है। तो ये इस क्लास में हम ये वाले फॉर्मूले के ऊपर चर्चा करेंगे पहले। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब कैसे इस फॉर्मूले को मैंने लिख दिया उसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले तो समझिए यहां दिया क्या हुआ है। आप यहां पे देख रहे हैं x के घात चार प्लस y के घात चार plus x square y square बराबर है x square plus y square plus x y, और यहां x square plus y square minus x y. ये आया तो कैसे आ गया? तो सबसे पहली बात इसके बारे में डिस्कस कर देते हैं, ये आया तो कैसे आया। तो सबसे पहले x square plus y square का अगर मैं होल स्क्वायर कर दूं, इसका मैं होल स्क्वायर कर दूं तो क्या आएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा x square plus y square, यानी x के घात चार, x के घात चार प्लस y के घात चार plus two x square y square, यही आएगा, करेक्ट, यही आना है। अब मैं क्या करूँगा, इसमें से एक एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को उठा के लेफ्ट साइड ले आऊँगा। क्या करते हैं, एक एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को उठा के लेफ्ट साइड ले आते हैं, तो बन जाएगा x के घात x square plus y square minus x square y square, और यहां पर जो वैल्यू है x के घात चार प्लस y के घात चार plus x square y square, यही है। अब ये एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को क्या कर सकते हैं, एक्स वाई का होल स्क्वायर कर सकते हैं, एक्स वाई का होल स्क्वायर कर सकते हैं। यहां पर भी स्क्वायर है, इस स्क्वायर को मैं लिखना भूल गया था। X square plus y square का होल स्क्वायर माइनस ये हो गया एक्स वाई का स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को हम एक्स वाई का स्क्वायर लिख सकते हैं। आगे क्या है, एक्स के घात चार वाई के घात चार plus x square y square, यही है। तो देखिए अब भाई इसको देखिए, यहां से ये जो फॉर्मेट है, ये जो फॉर्मेट है ये क्या है, इन दोनों को अगर आप देखेंगे तो a square minus b square के फॉर्म में, और a square minus b square होता है भाई a plus b into a minus b. ये तो बेसिक फॉर्मूला है, पहले ही लेक्चर में हमने इसको कवर करके रखा है। A, a square minus b square का फॉर्मेट क्या होता है, a plus b into a minus b. तो ये पूरा ए का काम कर रहा है, ये पूरा बी का काम कर रहा है, तो a plus b into a minus b करने पर हो जाएगा वैल्यू, ठीक। तो इसका क्या मान आएगा, ये हो जाएगा भाई x square plus y square plus x y, और यहां से आ जाएगा x square plus y square minus का एक्स वाई, ठीक, इज इक्वल टू कितना हो गया, तो इज इक्वल टू इतना हो गया एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार, ठीक है, plus x square y square. Clear है यहां तक कैसे हमने इस फॉर्मूले को लिखा है? यहां पर इस फॉर्मूले का ऐसा क्यों है, तो इस, इसलिए है, आप इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इस फॉर्मूले को तो हमने सीख लिया, अब फॉर्मूले को अप्लाई कैसे करना है, सवाल कैसे बनते हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक। चलिए, तो सवालों के पैटर्न के ऊपर मैं आपको थोड़ा सा डिस्कशन यहां पे मैं कर लेता हूं। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखिए, हमने क्या देखा कि x square plus y square plus x y, ठीक, मल्टीप्लाई किससे करेंगे, x square plus y square minus x y, ठीक। इसका मान क्या होता है, तो एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार plus x square y square, इस तरीके से आपका सवाल बनता है। तो देखिए सवाल इस तरीके से बन जाएगा कि यहां दे देगा तेरह, यहां मल्टीप्लाई कर देगा सात से, और तेरह मल्टीप्लाई बाय सात कर देगा नाइनटी वन, ठीक है। तो आपको यहां पर अगर ये तेरह दिया, ये सात दिया, ये नाइनटी वन दिया, इसमें से अगर मैं एक वैल्यू छुपा दूं क्या, तो क्या आप दूसरा वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे? अगर आपको दे दिया कि x square plus y square plus x y का मान तेरह है और बोल दिया जाए कि भाई एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार plus x square y square का मान कितना है, नाइनटी वन है, तो क्या आप यहां से इसका मान नहीं निकाल पाएंगे? क्योंकि यहां तेरह और यहां नाइनटी वन है, तो नाइनटी वन बटा तेरह करोगे तो ये सात बन जाएगा। क्लियर है? तो इसी फॉर्मेट से आपके क्वेश्चंस बनते हैं, इसी फॉर्मेट से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। मान लीजिए कि भाई इसका मान है ए, इसका मान है कैपिटल ए, इसका मान है कैपिटल बी, ठीक है, तो ये सी बन गया, तो ए गुणे बी बराबर सी है, ए गुणे बी बराबर सी, इस तरीके के फॉर्मेट में आ गया। मतलब समझिए कि ये क्या है, x square plus y square, x square plus y square plus x y का मान क्या है, ये है ए, ठीक, और साथ में x square plus y square minus x y का मान कितना है, तो ये है बी। अब यदि आपसे कोई पूछे, ये इतना हमने निकाल दिया, तो सात और जैसे कि तेरह था, तेरह सात निकालना कोई बड़ी बात नहीं, अगर नाइनटी वन दे दे, सात तेरह में से कोई एक चीज दे दे, तो आप बाकी जो दूसरा वैल्यू उसको निकाल सकते हैं। अब यहां से जैसे ही आपने ये वैल्यू निकाल दिया कि यहां पर तेरह है, यहां सात है, या फिर मैंने यहां पर एक वेरिएबल मान लिया ए और बी है, तो अगर आपको यहां x square plus y square चाहिए तो मैं दोनों चीजों को जोड़ देता हूं। दोनों को जैसे ही मैं जोड़ूंगा तो x square plus y square आ जाएगा दो बार, दो बार आ जाएगा, एक्स वाई एक्स वाई कट जाएगा, मतलब ये हो गया ए प्लस बी। क्या मैं लिख सकता हूं कि x square plus y square का मान जो है ए प्लस बी बटा दो है, इस दो को दूसरे तरफ भेज के, ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं। वहीं अगर आपसे कोई पूछे कि भाई एक्स वाई का मान बताइए, तो ये तो हो गया x square plus y square का मान, ठीक, x square plus y square का मान ये हो गया। अब अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए एक्स वाई का मान क्या है, तो एक्स वाई का मान हो जाएगा a minus b divided by two. क्या आप यहां तक मेरी बातों से सहमत हैं? एक्स वाई मतलब ये वाला इंडिविजुअल टर्म, अगर मैं दोनों माइनस कर दूं, x square y square, x square plus y square, यहां भी x square plus y square, ये दोनों कट जाएंगे। X y minus minus x y करोगे तो टू एक्स वाई आएगा और यहाँ ए माइनस बी है, तो एक्स वाई का मान क्या हो गया, a minus b divided by two हो गया। क्लियर?
यहां तक बात समझ में आ गई कैसे हमें इसको इंटरप्रेट करना है। चलिए अब मैं आपको ले चलता हूं उस सवाल में और समझते हैं क्या दिया हुआ है। तो यहां पे दिया हुआ है भाई कि अगर x square plus y square यानी x square minus x y plus y square का मान सात है और x की घात चार plus x square y square का मान प्लस x की घात चार बराबर वन ट्वेंटी सिक्स है, तो आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है इसका value x square plus x y plus y square. तो कितनी सिंपल सी बात है भाई, हम क्या जानते हैं सात मल्टीप्लाइड बाय ये वाला वैल्यू जो है, यानी इसको अगर x square plus x y plus y square कर लें तो इसका वैल्यू आ जाएगा 126। ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि ये क्या है, ये है x square minus x y plus y square और ये क्या है x के घात चार plus x square y square plus y के घात चार, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से तो इतना बनता है। मतलब डायरेक्टली आप क्या कर सकते हैं कि इसका मान आपको निकालना था तो इस सात को मैं दूसरे तरफ भेज देता हूं और ये आपका वैल्यू दे देगा, इसका वैल्यू कितना आ गया तो आप कहेंगे सर अट्ठारह आ गया, अट्ठारह, ठीक है। अब यहां से आप बताइए कि इस सवाल में अगर आपको कुछ डिफिकल्टी है तो क्या हो सकती है। देखिए सिंपल सी बात है कि अगर यहां पर आपको x square plus y square पूछ ले तो भी आप इसको निकाल सकते हैं। आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा, क्योंकि यहां पर बस सिंपल सी बात है कि यहां एक्चुअली फॉर्मूला ये लगता है x square minus x y plus y square, ठीक, और मल्टीप्लाई कर देना है आपको x square plus x y plus y square से, और टोटल जो वैल्यू आता है ये आता है एक्स के घात चार plus x square y square plus y के घात चार। इस फॉर्मूले को आप अपने दिमाग में छाप लीजिए क्योंकि इसके ऊपर डायरेक्ट सवाल बनते हैं, ठीक है। मैंने देखा इसका वैल्यू सात है, इसका वैल्यू क्या है पूछ रहे हैं, तो इसका वैल्यू दिया हुआ है तो 126 डिवाइडेड बाय इसका वैल्यू सात कर लीजिए तो 18 आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आशा करता हूं ये समझ में आया होगा। पहला सवाल है, बहुत धीरे धीरे करके मैंने सारी चीजें बताई। चलिए अब देखते हैं इसी पैटर्न से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सारे कवर करते हैं। तो अगला सवाल है यहां पर दिया हुआ है x के घात चार प्लस वाई के घात चार plus x square y square one fifty three है, x square minus x y plus y square बराबर नाइन है, तो आपको बताना है x square plus y square का मान। मतलब देखिए सिंपल सी बात है, नाइन में यदि मैं सत्रह को मल्टीप्लाई करूं तो वैल्यू बन जाएगा वन फिफ्टी थ्री। नाइन में यदि मैं सत्रह को मल्टीप्लाई करूं तो क्या आएगा वन फिफ्टी थ्री। ये क्या है, ये है आपका x square minus x y plus y square, और ये क्या है, ये है आपका x square plus x y plus y square, और लास्ट वाला वैल्यू क्या है, तो ये है भाई एक्स के घात चार plus x square y square, ठीक है, x square y square plus y के घात चार, यही है। आपको क्या पूछ रहा था, आपको x square plus y square पूछा था, तो देखिए x square plus y square क्या है, इन दोनों को जोड़ के आधा करने को कहा मैंने, तो x square plus y square चाहिए, तो डायरेक्टली क्या करेंगे आप सत्रह और नौ को जोड़ देंगे, सत्रह प्लस नौ को जोड़ देंगे और इसका आधा कर लेंगे तो उत्तर आ जाएगा। सत्रह प्लस नौ करोगे तो आएगा छब्बीस, डिवाइडेड बाय टू करोगे 26 डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो यहां पर आ गया 13, मतलब इसका आंसर हो जाएगा 13, ठीक, क्लियर। तो डायरेक्टली आपको ये सारी चीजें लिखने की जरूरत नहीं है, आप माइंड में इस चीज को समझिए। मैंने यहां फिर से लिखा है ताकि आपको ये चीजें याद हो। मैंने फिर से इसलिए लिखा है क्योंकि 9 का मान ये है, 17 का मान ये है और 153 का मान ये है। तो आपको x square plus y square निकालना है, तो मैंने कहा इन दोनों को जोड़ दीजिए, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पर एक्स वाई एक्स वाई कट जाता है, 9 प्लस 17 बराबर twice x square plus y square आता है, और ट्वाइस का मतलब ये हो जाएगा 17 प्लस 9 डिवाइडेड बाय 2 करने पर इसका वैल्यू हो जाएगा जो आपको पूछा है ना, x square plus y square का मान। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार और यहां दिया हुआ है कि 11 मल्टीप्लाइड बाय कुछ वैल्यू है, ठीक है, और उसका वैल्यू है 407, तो आपको बताना है x square plus y square क्या होगा। तो देखिए सिंपल है, आप इसमें 407 को, 407 को यदि मैं 11 से डिवाइड करूं तो 3 बार कटेगा 33 से, फिर 7 आ रहा है यानी 37 आ रहा है, मतलब 11 मल्टीप्लाइड बाय 37 करने पर 407 बना होगा, जिसमें से आपको क्वेश्चन में डायरेक्टली दिया हुआ है कि 407 इसका मान है, ठीक, और इसका मान 11 है, इसका मान 11 है। तो सिंपल सी बात है कि ये क्या होगा, ये हो जाएगा आपका x square plus x y plus y square. Clear. अब सवाल में आपको क्या पूछा, x square plus y square पूछा है, तो सिंपल है, आप क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे, 37 और 11 को जोड़ दीजिए, आ गया 48, डिवाइडेड बाय 2 कर लीजिए तो 24 इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, बस इतना ही आपको करना है एग्जाम में, फटाफट ये कैलकुलेट हो जाता है। आसान सवाल है, देखने में लगता है कि डिफिकल्ट है, बट ये सवाल आसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, x square minus x y plus y square बराबर 9 है, एक्स के घात 4 plus x square y square बराबर आपका 225 है, तो बताना एक्स वाई क्या है। तो देखिए 9 को और 225 को देखते साथ क्या समझ में आ रहा है, हमको यह समझ में आता है कि यहां पर 9 मल्टीप्लाइड बाय 25 करने पर 225 बनता है, या 225 बटा 9 कर लीजिए तो आपका 25 आएगा, यानी 25 मल्टीप्लाइड बाय 9 करने पर ये वैल्यू हो। अब 9 क्या है, तो 9 है भाई इसका मान, और एक्स स्क्वायर एक्स के घात 4 प्लस वाई के घात 4 plus x square y square क्या है, तो ये है भाई 225। तो एक्चुअली ये क्या हुआ होगा, इसका वैल्यू ही तो एक्स, ये x square plus x y plus y square का ही तो वैल्यू रहा होगा। क्लियर, ये चीज को आप माइंड में समझिए। अब सवाल में पूछ रहा है एक्स वाई का वैल्यू, तो x square plus y square निकालना है तो दोनों को जोड़ के आधा करना है। लेकिन अगर एक्स वाई निकालने के ऊपर प्रश्न आ गया, यानी एक्स वाई निकालने के ऊपर प्रश्न आ गया, तो क्या करोगे, एक्स वाई बराबर कर लोगे इन दोनों को डिफरेंस, यानी कि बड़े वाले को पहले क्योंकि यहाँ एक्स वाई है और यहाँ पर छोटे वाले को लेंगे क्योंकि माइनस एक्स वाई है। ठीक है, कभी-कभी यहाँ पर नेगेटिव भी आ जाता है तो उसके लिए चौकन्ना रहना, मैं उस तरीके के पैटर्न भी क्वेश्चंस कराऊंगा। जैसे 25 हो गया, प्लस वाले को पहले लेना, फिर 9 को माइनस कर देना, डिवाइडेड बाय 2। ठीक, तो ये कितना हो गया भाई, ये हो जाएगा आपका 16 डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो यहां पर 8 आ जाएगा answer, 8 is the correct answer. ठीक है, ए सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़े, चलिए अब यहाँ से आपको निकालना है x square minus x y का वैल्यू दिया है, x square plus x y, ठीक है, प्लस वाई स्क्वायर का वैल्यू दिया हुआ है वन नॉट फोर। आपको क्या निकालना है, एक्स के घात छह माइनस वाई के घात छह divided by x square minus y square. थोड़ा सा सोचिए कि हमें जो वैल्यू निकालना है वो क्या है। जैसे ही मैंने देखा कि यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स के घात छह माइनस एक्स वाई के घात छह है और नीचे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, तो ये सारी चीजें हमने पिछले वाले क्लास में कवर किया था। इस तरीके के फॉर्मेट के क्वेश्चंस जो कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट से आता है वो भी मैंने लास्ट वाले क्लास में कवर किया था। तो इस फॉर्मूले को आप देखिए थोड़ा सा, यहाँ पर आप देखिए क्या हो रहा है, ये है भाई एक्स स्क्वायर के घात तीन, यही है, माइनस वाई स्क्वायर के घात तीन, यही है, क्योंकि ए के घात एम के घात एम, ए के घात एम इंटू एन होता है और नीचे क्या है तो x square minus y square. तो ये a cube minus b cube के फॉर्मूले में आ गया कि नहीं आ गया, ऊपर वाला a cube minus b cube के फॉर्मूले में आ गया। A cube minus b cube का फॉर्मूला बताइए क्या होता है, a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है a minus b multiplied by a square plus a b plus b square, ठीक। तो एक्चुअली हमें कुछ और नहीं निकालने को कहा गया, डायरेक्टली आप इस पे अगर फॉर्मूला लगाएँगे a cube minus b cube का, तो आपको जो चीज फाइंड करना है वो है x square minus y square यहां पर आएगा, ये तो कट जाएगा ऊपर नीचे। सेकेंड ब्रैकेट में जो वैल्यू आएगा वो आएगा एक्स के घात चार plus x square y square, x square y square plus y के घात चार, ठीक। मतलब कुल मिला के ये दोनों तो कट ही गए। ये जो आपको फाइंड करने को कहा गया है ये कुछ और नहीं है बल्कि ये वैल्यू यही है, एक्स के घात चार plus x square y square plus y के घात चार, यही वैल्यू आपको यहां पर फाइंड करना है। तो अगर यही वैल्यू हमें फाइंड करना है तो एक्चुअली देखिए समझिए क्या हो रहा है, x square plus x y plus y square यही आएगा, और मल्टीप्लीकेशन में आगे देखेंगे तो x square minus x y minus of x y plus y square यही आएगा। अब सवाल में देखिए क्या क्या दिया हुआ है, आपको दिया हुआ है x square minus x y plus y square का वैल्यू जो कि 77 है, और आपको दिया हुआ है x square plus x y plus y square का वैल्यू जो कि 104 है, ठीक। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, आप देख रहे हैं यहाँ इस तरीके का फॉर्मेट है। तो देखिए सिंपली आप इस चीज को समझिए कि इसको मल्टीप्लाई करना है तो क्या-क्या फैक्टर्स है। यहाँ पे सात इंटू ग्यारह है, यहाँ पे तेरह इंटू आठ है, करेक्ट, यही है ना, तेरह मल्टीप्लाइड बाय आठ करोगे। अब सात इंटू ग्यारह इंटू सात मल्टीप्लाइड बाय ग्यारह मल्टीप्लाइड बाय तेरह, ये बहुत ही खूबसूरत नंबर है वन जीरो जीरो वन। इसको हमने डिविजिबिलिटी रूल में कवर किया है। अगर आपने देखा है डिविजिबिलिटी रूल तो वहां पे हमने ये फैक्टर को देखा है, सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह जो है एक सौ एक, एक हजार एक होता है। अगर ये एक हजार एक है तो एक्स्ट्रा आठ ही तो मल्टीप्लाई करना है, मतलब कितना हो जाएगा, आठ हजार आठ हो जाएगा। तो कैलकुलेशन भी जो है कहीं ना कहीं आपको समझना होगा कि यहाँ पर आप इस फैक्टर्स को देखिए, सात और ग्यारह, यहाँ तेरह छुपा हुआ है, तो सात ग्यारह इंटू तेरह जो है वो एक हजार एक होता है, एक फैक्टर और आठ एक्स्ट्रा जुड़ा हुआ था तो आठ को मल्टीप्लाई करोगे आठ हजार आठ, यानी ए सवाल का सही उत्तर होगा। यहां तक क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, आपको यहाँ दिया हुआ है 81 के घात 81 इंटू एक्स के घात 4, 225 into x square y square plus 625 y के घात 4 बराबर है 391। दूसरा वैल्यू दिया है नाइन एक्स स्क्वायर, ठीक है, minus of fifteen x Y और पच्चीस वाई स्क्वायर बराबर इतना है। तो देखिए अब यहाँ से जो वैल्यूज है उसको आप थोड़ा सा गौर से समझिए क्या दिया हुआ है। ये थ्री एक्स का होल स्क्वायर है और ये थ्री एक्स के होल के घात चार है, तो एक्चुअली एक्स के जगह क्या आ गया, थ्री एक्स आ गया। और यहाँ आप देख रहे हैं कि पांच वाई का होल स्क्वायर है और पांच वाई के घात चार है, मतलब कि यहाँ पर क्या आ गया, वाई के जगह आ गया फाइव वाई। बीच में देखेंगे तो एक्स वाई आता था तो three x into five x करोगे तो क्या पंद्रह एक्स वाई आ रहा है। यहाँ भी अगर आप देखेंगे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आता था तो नौ मल्टीप्लाइड बाय पच्चीस करोगे तो दो सौ पच्चीस और एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इस तरीके से, तो यहाँ पर भी है। मतलब कि यहाँ पर कुछ नया नहीं है, बस यहाँ पर क्या है वैल्यूज को थोड़ा सा और चेंज कर दिया, इसके कोएफिशिएंट सामने आ गए। आप इस चीज को डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हैं कि डायरेक्टली आप इस तरीके से एन नाइन एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस पंद्रह प्लस यहाँ पे क्या आएगा पंद्रह एक्स वाई, ठीक, प्लस पच्चीस वाई स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय किससे करेंगे तो यहाँ पर नाइन एक्स स्क्वायर माइनस आएगा, एक बार प्लस है तो अगली बार माइनस आएगा यहाँ पे, उसके बाद आएगा पंद्रह एक्स वाई, ठीक है, और प्लस में यहाँ पर आ जाएगा आपका पच्चीस का वाई स्क्वायर बराबर कितने के होगा तो ये बराबर इसके हो जाएगा 81 के घात एक्स के घात चार प्लस दो सौ पच्चीस x square y square plus छह सौ पच्चीस वाई के घात चार। तो इस तरीके से ये दोनों बराबर रहेंगे, क्योंकि देखिए कुछ नया नहीं है, ये एक्स स्क्वायर है ना, एक्स स्क्वायर के जगह क्या आ गया थ्री एक्स का होल स्क्वायर आ गया। ये क्या है, ये थ्री एक्स का होल स्क्वायर है, ठीक, ये क्या है, ये फाइव वाई का होल स्क्वायर है। तो ये चीजों को आप समझिए, फाइव वाई का होल स्क्वायर है, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गई बातें। और ये क्या है तो three x into five x, यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे थ्री एक्स का होल स्क्वायर फाइव एक्स का होल स्क्वायर, ये क्या है थ्री एक्स के घात चार है, ये फाइव वाई के घात चार है। मतलब इस तरीके से आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं इस फॉर्मूले को। सवाल में किसका वैल्यू दिया है, सवाल में दिया है कि ये वैल्यू सत्रह है, ठीक है, सवाल में दिया है कि ये वाला जो वैल्यू है इसका वैल्यू सत्रह दिया हुआ है और इसका वैल्यू दिया हुआ है, ये वैल्यू क्या है, ये वैल्यू है आपका थ्री नाइनटी वन। सत्रह से यदि इसको बांटोगे तो दो बार कटेगा चौंतीस से, फिर फाइव आ रहा है फिफ्टी वन, मतलब यहाँ पर ट्वेंटी थ्री टाइम्स कटेगा, ठीक, ट्वेंटी थ्री टाइम्स, मतलब ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाइड बाय सत्रह का वैल्यू इतना है। तो क्या आप यहाँ से बाकी चीजें निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? आपको क्या पूछ रहा है फाइव एक्स वाई का वैल्यू। तो सबसे पहली बात आप देखिए यहाँ पंद्रह एक्स वाई है, यहाँ भी पंद्रह एक्स वाई, तो अभी तक हम एक्स वाई का वैल्यू निकाल रहे थे, लेकिन जब यहाँ बीच में पंद्रह एक्स वाई आ गया तो डायरेक्टली आप लिख सकते हैं कि पंद्रह एक्स वाई का जो वैल्यू होगा ये हो जाएगा तेईस, इन दोनों का डिफरेंस माइनस सत्रह डिवाइडेड बाय टू, और ट्वेंटी थ्री माइनस सत्रह हो गया कितना छह, छह डिवाइडेड बाय टू, टू करोगे तो तीन आएगा। मतलब पंद्रह एक्स वाई का मान है थ्री। आपसे सवाल में क्या पूछ रहा है, फाइव एक्स वाई का मान पूछ रहा है। तो अगर मैं पंद्रह एक्स वाई बराबर थ्री लिखूं, तीन से काटोगे तो यहाँ पांच ही तो आएगा, मतलब फाइव एक्स वाई का वैल्यू कितना हो गया, तो फाइव एक्स वाई का वैल्यू हो गया वन। यहां तक क्लियर। तो फाइव एक्स वाई का वैल्यू सवाल में पूछा था, इसका मान हो जाएगा वन। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ रही है कैसे हमें इसको इंटरप्रेट करना है इस तरीके के क्वेश्चन को। तो कभी-कभी इस तरीके के फॉर्मेट में भी आपको देखने को मिल सकता है, उसके लिए भी आप तैयार रहिए, ठीक। चलिए यहां से अगला सवाल देखते हैं। यहां दिया हुआ है आपको फाइंड क्या करना है, X by Y plus Y by X निकालना है। X square minus X Y plus Y square बराबर पंद्रह है और यहां पे तीन सौ पचहत्तर है। तो आपको पता होना चाहिए कि पंद्रह में, पंद्रह में यदि मैं ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करूं तो यहां पर थ्री सेवेंटी फाइव आता है। आप कुछ चीजों को डायरेक्टली समझिए। ये जो थ्री सेवेंटी फाइव है वो x के घात चार प्लस y के घात चार plus x square Y square. ये जो पंद्रह दिया है x square minus X Y plus Y square है। तो ये जो पच्चीस है, पच्चीस किसका मान हो जाएगा, ये हो जाएगा X square plus X Y plus Y square का मान। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। सवाल में आपको फाइंड क्या करना है, आपको फाइंड करना है X by Y plus Y by X. X by Y plus Y by X होता है तो क्या होता है, यदि मैं यहां से इसका एलसीएम ले लूं तो नीचे एक्स वाई आएगा, ऊपर आ जाएगा X square plus Y square. तो यही तो फाइंड करना है ना, X square plus Y square find करना है, बटा में आपका एक्स वाई है। तो आप बताइए भाई कि X square plus Y square divided by X Y निकालना है तो सबसे बेहतरीन तरीका क्या होगा, सबसे बेहतरीन तरीका क्या होगा। हमने ये देख लिया अभी तक X square plus Y square को अलग से कैसे निकालना है, हमने ये भी देख लिया कि एक्स वाई को अलग से कैसे निकालना है। अब आप बताइए कि अगर आपके पास X square plus Y square divided by X Y plus Y divided by X Y, X square plus Y square divided by X Y अगर निकालने को कहा गया तो इसमें कौन सी बड़ी बात है, आप डायरेक्टली क्या करेंगे, पच्चीस प्लस पंद्रह डिवाइडेड बाय दो होता है इसका वैल्यू, और नीचे होता है पच्चीस, ठीक है, ट्वेंटी फाइव माइनस पंद्रह डिवाइडेड बाय दो। तो क्या इस दो की आवश्यकता है, दो तो ऊपर नीचे कट ही जाएगा, तो इस दो को लिखो ना लिखो बात एक ही, डायरेक्टली इतना वैल्यू आएगा। पच्चीस प्लस पंद्रह होता है चालीस, फोर्टी, पच्चीस माइनस पंद्रह होता है दस, यानी उत्तर आ गया आपका चार। Four is the correct answer, ठीक। तो इसका वैल्यू क्या आएगा, फोर आ जाएगा। यहां तक क्लियर। चलिए, तो इस सवाल में दिया हुआ है X square minus X Y plus Y square nine है, एक्स की घात चार plus X square Y square plus Y के घात चार वन एटी नाइन है। अब इसका वैल्यू आपको निकालने को कहा गया, किसका वैल्यू, तो X square divided by Y square plus Y square divided by X square. मतलब देखिए नीचे डिनोमिनेटर में आपका एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आएगा, ऊपर क्या आ जाएगा तो एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार आएगा, यही आएगा कि नहीं। देखिए अब इस सवाल को सॉल्व कैसे करें, देखिए जो नंबर्स दिया हुआ है नाइन और वन एटी नाइन दिया है, तो आपको समझना होगा कि नाइन में इक्कीस ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई करने पर वन एटी नाइन आता है। यहां तक बात क्लियर। अब इसका वैल्यू जो दिया है ये नाइन दिया है, दूसरा वाला जो वैल्यू है इसका वैल्यू वन एटी नाइन दिया है, तो ये किसका वैल्यू होगा, ये वैल्यू हो जाएगा X square plus X Y plus y square का। क्या आप मेरे से यहाँ तक इस बात से सहमत है कि इसका मान हो जाएगा x square plus x y plus y square? यहाँ तक क्लियर है सारी चीजें? चलिए अब यहाँ से आप समझिए कि अगर मुझे पहले तो एक्स वाई अलग निकालना है और एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार अलग निकालना है, क्योंकि यहाँ एक्स वाई का होल स्क्वायर है। तो एक्स वाई निकालने का सबसे सिंपल तरीका आप जानते हैं। एक्स वाई निकालने का सबसे सिंपल तरीका है कि दोनों को माइनस करिए, इक्कीस माइनस नौ डिवाइडेड बाय दो, यानी बारह बाय दो होगा तो छह आ जाएगा, छत्तीस हो गया, ठीक। मतलब कि एक्स वाई का मान छह हो गया, मतलब ये जो डिनोमिनेटर है एक्स वाई का स्क्वायर है तो ये छत्तीस हो जाएगा, थर्टी सिक्स, ठीक। अब x के घात चार प्लस y के घात चार निकालने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या हो सकता है? देखिए 189 का मान दिया है ना, 189 किसका मान है? ये x के घात चार plus x square y square plus y की घात चार, इसी का मान है 189 की नहीं। तो अगर आपको x के घात चार प्लस y के घात चार निकालना है तो ये हो जाएगा 189 माइनस में x square y square, minus x square y square मतलब छह का स्क्वायर जो कि हो जाएगा छत्तीस, थर्टी सिक्स, ठीक। माइनस करने पर 9 में से 6 गया तो बचा 3, 18 में से 3 गया तो बचा 15, मतलब 153 बाय थर्टी सिक्स इसका उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? तो हमने पहला इसके पिछले सवाल में x by y plus y by x देखा कैसे निकालना है, वो तो डायरेक्टली आपका आ जाता था। लेकिन अगर x के, x के मतलब x by y का whole square plus y by x का होल स्क्वायर भी अगर निकालना है, वो भी कोई बड़ी बात नहीं है। एक्स वाई पहले निकालिए, x के घात चार प्लस वाई के घात चार अलग से निकालिए, दोनों को डिवाइड कर दीजिए। 9 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 4 आ रहा है और यहाँ 9 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ 17 आ रहा है, ठीक। मतलब 17 बाय 4 करेक्ट आंसर है, तो इसमें सी ऑप्शन जो है यही सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद यहां से अगला सवाल है, ए के घात चार plus a square b square plus b के घात चार बराबर है 138 डिवाइडेड बाय 125। तो a square minus of a b plus b square का वैल्यू अगर तेईस बटा पच्चीस है तो ए बी का मान क्या है बताना है। तो अब देखिए यहां से सवालों को थोड़ा सा चेंज किया जा रहा है, फ्रैक्शनल में हम जा रहे हैं। तो अगर इसका मान तेईस बाय पच्चीस है, ट्वेंटी थ्री बाय ट्वेंटी फाइव, इसमें बताइए भाई क्या मल्टीप्लाई किया जाए कि वैल्यू यहां 138 डिवाइडेड बाय 125 आए। क्या ऐसा मल्टीप्लाई करोगे? देखिए अलग अलग देखते हैं। 25 में आप क्या मल्टीप्लाई करोगे कि 125 आएगा तो आपका जवाब होगा 5, क्योंकि 25 गुने 5 होता है इतना। 23 में क्या मल्टीप्लाई करने पर 138 आएगा तो आपका जवाब होगा 6, मतलब 23 गुने 6 होता है आपका 138। मतलब टोटल यहां पर 23 बाय 25 में 6 बाय 5 मल्टीप्लाई करने पर 138 डिवाइडेड बाय 125 आता है। तो हमने तीनों फैक्टर्स निकाल लिया। अब इसमें से कौन सा फैक्टर क्या है, इसका वैल्यू तो दिया हुआ है कि ये 138 बाय 125 ये है, ठीक। और साथ में a square, a square minus a b, इसका वैल्यू जो है ये है भाई a square minus a b plus का बी स्क्वायर। और अगर ये दोनों दे दिया गया तो ये क्या होगा, ये, ये वैल्यू होगा a square plus a b plus b square का, करेक्ट। तो सवाल में बताइए निकालना क्या है, आपको ए बी निकालना है। तो ए बी निकालने का सबसे आसान तरीका क्या है कि प्लस वाले में जो है उसको पहले लिखेंगे छह बटा पांच, माइनस, माइनस वाले ए बी वाले में जो है इसको माइनस कर देंगे तेईस बटा ट्वेंटी फाइव से, twenty three by twenty five से, और ओवरऑल डिवाइडेड बाय टू करना है। तो इसको माइनस करोगे तो यहाँ पर आपका एलसीएम बन जाएगा 25 का, और ये दो एक्स्ट्रा है तो दो भी यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा। 25 से यहाँ 5 है तो प-, 5 से काटोगे यहाँ पर 30 आएगा, 30 माइनस 23 तो मतलब न्यूमरेटर में आ गया 7 डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में आ गया 50, तो 7 बटे 50 जो है सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहाँ तक क्लियर है सारी बातें, आगे बढ़े। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत ही आपके एग्जाम में आया हुआ सवाल है और ये आपका जो है प्रीवियस ईयर सवाल है, ठीक है, और डायरेक्टली आपके इस जो पैटर्न को हम डिस्कस कर रहे हैं उसके ऊपर बेस्ड ये सवाल है, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो डिनोमिनेटर में वैल्यू है क्या है, A square plus A x plus x square, यहाँ क्या है A square plus A x plus x square, minus है A x plus x square, और यहाँ क्या है तीसरे वाले में, तीसरे वाले में ए के घात चार plus A square x square plus x के घात चार है। तो अगर आपको ये चीज पता नहीं है कि इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर ये आता है तो आप एलसीएम निकालने में काफी टाइम गवा देंगे। लेकिन जैसे ही आपको पता है कि जब इसको और इसको मल्टीप्लाई किया जाए तो ये तीसरा वैल्यू आता है, तो डायरेक्टली आप एक बार में एलसीएम लिख सकते हैं कि इन दोनों का प्रोडक्ट ही तो ये है। तो ए के घात चार plus A square x square plus x के घात चार, ये हमारा एलसीएम हो जाएगा डिनोमिनेटर में, और डायरेक्टली आप इसको यहाँ भेज सकते हैं तो ये हो जाएगा A square minus A x plus x square, minus में यहाँ पर ये वाला वैल्यू आ जाएगा क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर ये वैल्यू बनता है, तो इसको काटोगे तो यही बचेगा, ये यहाँ चला जाएगा जो कि आ जाएगा A square plus A x plus x square, correct. और प्लस लास्ट में क्या आएगा, तो प्लस लास्ट में आ जाएगा टू ए एक्स। यहाँ तक क्लियर है? चलिए बताइए क्या उत्तर आ जाएगा। ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर से, तो माइनस ऑफ टू एक्स हुआ, माइनस ऑफ टू एक्स हुआ क्योंकि ए एक्स यहाँ भी, यहाँ पे भी माइनस ए एक्स है, मतलब इसका total value minus two A x आ रहा है, तो minus two A x plus two x से कट गया तो वैल्यू कितना आ गया, तो ओवरऑल जीरो आ गया, तो डी जो है सवाल का सही। यहाँ तक आपको समझ में आ गई बातें। चलिए इसके बाद वाले क्वेश्चन में देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, x plus y are positive integers, if x के घात चार प्लस वाई के घात चार plus x square y square बराबर फोर एटी वन है, एक्स वाई का मान आपको दिया हुआ इतना है, तो आपको बताना है भाई x square minus x y plus y square का मान क्या होगा। तो सवाल को सॉल्व करने के पहले देखिए क्या दिया हुआ है, एक्स वाई का मान दिया हुआ है अलग से, और आपको एक्स के घात प्लस चार वाई के घात चार plus x square y square का मान दिया हुआ है। देखिए ये होता क्या है, इसके ऊपर थोड़ा सा नजर दौड़ाइए कि ये है तो क्या है। हमने देखा था कि x square plus y square, correct, यानी कि इसका होल स्क्वायर रहता है और उसके बाद माइनस एक्स वाई का जो होल स्क्वायर होता है इसका वैल्यू होता है ये, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो वैल्यू चल रहा है, और इसी का वैल्यू कितना दिया हुआ है, फोर एटी वन दिया हुआ है। क्या आप मेरी इस बात से सहमत है?
अरे भाई अभी अभी हमने जो फॉर्मूला देखा शुरुआती तौर पे, इसको थोड़ा गौर से देखिए। हमने क्या किया था, इस रिजल्ट पे हम आए तो कैसे आए, हमने क्या किया था यहां पर इस रिजल्ट तक आने के लिए कॉन्सेप्ट क्या लगाया, हमने यहां पे लगाया भाई x square plus y square का whole square minus x square x y का होल स्क्वायर बराबर इतना होता है। मतलब डायरेक्टली अगर आपको एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर चाहिए तो क्या करना होगा, x square plus y square का whole square minus x y का स्क्वायर बराबर इतना है, जो कि हमको दिया हुआ है सवाल में, ठीक। तो डायरेक्टली आप इस रिजल्ट को यूज करिए जो कि आपके स्टेप नंबर टू में आया है। तो इस फॉर्मूले को थोड़ा गौर से देखिए, तो आपको एकदम चौकन्ना रहना है कि हम कैसे स्टेप्स को मिनिमाइज करें। तो इस चीज को आप देखिए, इसके ऊपर आपका ध्यान डायरेक्टली जाना चाहिए, ठीक, कि डेरिवेशन के वक्त मैंने जो फॉर्मूला बताया उसके ऊपर आपका ध्यान जाना चाहिए, ठीक है। तो हर तरीके से आपको यहां पर चौकन्ना रहना है। जब यहां पर ट्वेल्व दिया है इसका वैल्यू, ये जो वैल्यू है इस वैल्यू को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, ये है x प्लस वाई का होल स्क्वायर, यानी x square plus y square का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस ऑफ एक्स वाई का होल स्क्वायर। इसको तोड़ने के बाद ही, मतलब कि इस तरीके से लिखने पर ही ये वाला वैल्यू आता है जो कि 481 के बराबर है, जो कि किसके बराबर है, 481 पर। और एक्स वाई का वैल्यू तो आपको दिया हुआ है ना, एक्स वाई का वैल्यू कितना है, 12 है, तो इसके जगह पे मैं 12 लिख लेता हूं। मतलब कि कुल मिला के x square plus y square का वैल्यू हो जाएगा। इस बारह के स्क्वायर को दूसरी तरफ भेजते हैं तो 481 प्लस 12 का स्क्वायर जो कि हो गया 144, दोनों को जोड़ने पर एक प्लस चार हो गया पांच, चार प्लस आठ करोगे तो 12 आएगा, और एक प्लस चार प्लस एक करोगे तो 625 आएगा, जो कि हो गया 25 का स्क्वायर। तो आपके पास x square plus y square आ गया कि नहीं, x square plus y square का होल स्क्वायर है ये, x square plus y square जो है ये स्क्वायर था, तो ये 25 के स्क्वायर के बराबर है, तो ये हो जाएगा 25, ये कितना हो जाएगा 25 हो जाएगा, ठीक। सवाल में आपसे पूछ रहा है x square plus y square minus x y, तो x square plus y square का मान कितना है, तो अभी अभी निकाल लिया हमने 25 है। एक्स वाई का मान कितना है, तो सवाल में दिया हुआ है ये 12 है, दोनों को माइनस कर देते हैं, 25 माइनस बारह, पच्चीस माइनस बारह करोगे तो कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा, 13, ठीक, क्लियर है, ठीक। तो इसको भी याद रखिए, इसको समझिए, मैंने डेरिवेशन कराया है तो क्यों कराया है, इस तरीके के फॉर्मेट में अगर कोई सवाल पूछ लिया जाए तो बीच में जो इंटरमीडिएट स्टेप आया है उससे भी आपका फॉर्मूला लग जाएगा और फटाफट आप इसका कैलकुलेशन कर पाएंगे, ठीक है। अब यहां से आपको x प्लस वाई का वैल्यू निकालना है। आपके पास दिया हुआ है x की घात चार प्लस y की घात x स्क्वायर वाई स्क्वायर का मान प्लस y की घात चार, इसका मान दिया हुआ है। साथ में आपको दिया हुआ है x square plus x y plus y square का मान। तो यहां पर भाई दिया हुआ है थ्री बाई सिक्सटीन, इसमें मैं क्या मल्टीप्लाई करूं कि वैल्यू यहां पर निकल के आए twenty one divided by two fifty six. बताइए क्या किया जाए। तीन है यहां पर इक्कीस है, तो तीन में आप जानते हैं सात मल्टीप्लाई करने पर इक्कीस बनता है। यहां सोलह है, यहां दो सौ छप्पन है, तो सोलह में सोलह मल्टीप्लाई करने पर दो सौ छप्पन बनता है। यहां तक क्लियर सारी बातें। अब मुझे क्या निकालना है, यहां पर x प्लस वाई निकालना है। x प्लस वाई निकालने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है, x प्लस वाई का होल स्क्वायर निकालिए। x प्लस वाई का होल स्क्वायर होता है x square plus y square plus two x y, ठीक। मतलब हम क्या कोशिश करेंगे, x square plus y square निकालने का, और हम कोशिश करेंगे टू एक्स वाई निकालने का, दोनों को जोड़कर ये इसका स्क्वायर होता है तो उसका जो वर्गमूल होगा यानी कि उसका जो स्क्वायर रूट होगा वो हमारा एक्स प्लस वाई का वैल्यू हो जाएगा। क्लियर? तो जब तक हम यहां पर ये सारी चीजें जानते हैं तो ये किसका मान है, ये है x square plus y square plus x y का मान। ये किसका मान है, तो ये है x square minus x y plus y square का मान, ठीक है। और ये है भाई एक्स के घात चार, x to the power of four plus x square y square plus y to the power of four का मान। अब जब डायरेक्टली आपको x square plus y square निकालना है तो डरने वाली कोई बात नहीं होती है, दोनों को जोड़ के आधा कर देना पड़ता है। तो दोनों को जोड़ोगे तीन प्लस सात है, तीन प्लस सात मतलब दस बटा सोलह, लेकिन इसका आधा करना है तो एक दो और एक्स्ट्रा आ जाता है, यानी कि इसको काट दोगे तो ये बन जाएगा फाइव बाई सिक्सटीन। यहां तक कोई घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन जब आप एक्स वाई निकालते हैं तो थोड़ा सा आप चौकन्ना रहिए साइन का, क्योंकि यहां कभी-कभी प्लस कभी-कभी माइनस आता है। कब आता है, यहां पर माइनस आएगा, क्योंकि समझिए ये माइनस एक्स वाई वाला टर्म बड़ा है और ये प्लस एक्स वाई वाला टर्म जो है, यहां पर प्लस एक्स वाई है ना, प्लस एक्स वाई वाला टर्म जो है वो छोटा है। तो जब भी एक्स वाई निकालते हैं तो प्लस एक्स वाई वाले में से इसको माइनस किया जाता है, मतलब ऊपर वैल्यू आएगा थ्री माइनस सात डिवाइडेड बाय सिक्सटीन, और इसका आधा भी करना होता है तो टू से डिवाइड भी होगा, ठीक। थ्री माइनस सेवन कितना हो गया, तो माइनस का चार हो जाएगा यहाँ ऊपर, माइनस फोर, ठीक है। माइनस फोर इससे काटोगे तो चार बार जाएगा, मतलब minus of one by eight आ रहा है वैल्यू। या फिर इसको हम ऐसे भी रख सकते हैं सोलह के टर्म्स में, सोलह के टर्म्स में रखना ज्यादा अच्छा रहेगा। तो मैं इसे एक बार ही काटता हूं दो से, और दो से काटने पर यहां पर टू आएगा, ठीक, माइनस टू बाय सिक्सटीन इस तरीके से इसको रखते हैं अभी के लिए, ठीक। तो इससे क्या हुआ, इससे यह समझ में आया कि भाई अब जब मुझे x square plus y square plus two x y निकालना था तो x square plus y square हो गया पांच बाय सोलह, प्लस टू एक्स वाई निकालना है तो एक्स वाई का मान तो नेगेटिव है, एक्स वाई का नाम क्या, नाम क्या है यहाँ, एक्स वाई का मान क्या है तो नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब यहाँ टू टाइम्स इससे मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का चार आ जाएगा, चार डिवाइडेड बाय सोलह, ठीक है, क्योंकि ट्वाइस होगा ना तो इसका डबल करोगे तो माइनस चार, पांच में से चार गया तो बच्चा एक बटा सोलह। ये है भाई x square x plus y का होल स्क्वायर। तो जब x प्लस वाई निकालना है तो x प्लस वाई इसका स्क्वायर रूट होगा जो कि एक बटा चार होता है, x प्लस वाई इसका स्क्वायर रूट होगा जो कि एक बटा चार होता है। D is the correct answer. Clear है, यहां तक समझ में आ गई बात है। अब यहां से आते हैं हम नेक्स्ट पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस में, ठीक है, इसी फॉर्मेट का ही है लेकिन यहां पर थोड़ा सा पैटर्न चेंज है, इसको थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए अभी तक हमने जो फॉर्मूलेस देखे उसी से ही, उसी के ही तहत मैं कुछ चीजों को यहां पर लिखूंगा, ठीक है। ये जो फॉर्मूला हमने देखा था यहां से समझिए, ये जो फॉर्मूला मैंने लिखा x square plus y square का होल स्क्वायर बराबर है एक्स की घात चार प्लस वाई की घात चार plus two x square y square, यही है, ठीक है। तो इसी से हम फॉर्मूला को डिराइव करेंगे अगला वाला, ठीक है। तो आप इसको नोट भी कर सकते हैं कि ये फॉर्मूले को आप लिख के रखिए।
क्या है फॉर्मूला? तो x square plus y square plus root two x y. अगला यहां पर आएगा x square plus y square minus root two x y, ठीक। ये बराबर होता है भाई x के घात चार प्लस वाई के घात चार, ये बराबर होता है x के घात चार प्लस वाई के घात चार के। तो इस फॉर्मूले को आप नोट डाउन करके रखेंगे, ठीक है। कैसे आया? तो जैसे कि मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले कि x square plus y square का होल स्क्वायर जो है ये बराबर होता था किसके, तो x के घात चार प्लस वाई के घात चार plus two x square y square के बराबर था, यही हमने देखा था। अब मैं क्या करूंगा, इस two x square y square को दूसरे तरफ ले आ जाते हैं, दूसरे तरफ ले जाओगे तो माइनस हो जाएगा, minus two x square y square, ठीक, इज इक्वल टू इतना होगा। मैंने इस चीज को उठा के दूसरे तरफ लेफ्ट साइड लेकर आ गया। अब ये है क्या, ये टू है और ये एक्स वाई का होल स्क्वायर है, तो इस टू को मैं रूट टू बना सकता हूं क्या, ये रूट टू का स्क्वायर है। मतलब देखिए इस पूरे एक्सप्रेशन को ऐसा भी लिखा जा सकता है रूट टू एक्स वाई का whole square, root two x y का होल स्क्वायर। अब फिर से ये a square minus b square के फॉर्म में आ गया, और a square minus b square के फॉर्म में आने पर a plus b into a minus b हो जाएगा, a plus b into a minus b हो जाएगा। तो इससे आप यहां तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। क्लियर है ऐसा फॉर्मूला बना तो क्यों बना। चलिए अब मैं यहां से चलता हूं वापस और इस फॉर्मूले को आप देखेंगे यहां पर क्या दिया हुआ है, ए के घात चार प्लस बी के घात चार दिया हुआ है और आपको दिया a square minus a b root two plus b square. तो आप ये बात भली भांति जानते हैं कि जब भी इस तरीके का एक्सप्रेशन दिया इसका फॉर्मूला होता है a square plus root two a b plus b square और मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है a square minus root two a b plus b square, ठीक है। डिवाइडेड बाय नीचे क्या है तो a square minus root two a b plus b square है। तो आप यहां पर क्लियरली देख पा रहे हैं कि इसका मान तो ये न्यूमरेटर में ये था तो ये चीज कट जाएगी, ये और ये कट जाएगा, मतलब डायरेक्टली यही मान आपका उत्तर है। और सवाल में दिया a square plus b square जो है, a square plus b square का वैल्यू एक्स है, ए बी का वैल्यू कितना है तो ए बी का वैल्यू वाई है, तो ये रूट टू वाई हो जाएगा इसका आंसर, यानी यहां पर x plus root two y जो है वही इसका आंसर है, x plus root two y. तो बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर है सारी बातें, किस तरीके से हमें इस तरीके के सवालों को सॉल्व करना है। चलिए एक और लास्ट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन जो कि हम अभी इस वाले वीडियो में नया सीखे उसमें है। यहां पर देखिए पहले वाले सवालों में x square plus y square था, लेकिन यहां जब आप देखेंगे तो एक नया टर्म दिख रहा है कि यहां आपको दिया हुआ है एक्स स्क्वायर, यहां x square minus y square plus x y बराबर इतना दिया हुआ है। और आप यहां भी देखेंगे तो थोड़ा सा चेंज है, एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार minus three x square y square. तो पहले समझ लेते हैं इसको कि इसको कैसे करना है, ठीक। आपको जो चीजें पता है उस चीज को आप पकड़ के रखिए। हमें ये वाला फॉर्मूला जो है इसको पकड़ के रखना है। किस फॉर्मूले को? इस फॉर्मूले को आपको पकड़ के रखना है, इस फॉर्मूले को आप याद रखिएगा, ठीक है। और इसी को थोड़ा सा मैं चेंज कर लेता हूं यहाँ पे, थोड़ा सा चेंज कैसे होगा इसको समझिए। देखिए।
फॉर्मूला क्या कहता है इसको आप लिख सकते हैं। फॉर्मूला है भाई x square minus y square plus x y, ठीक। अब यहां पर प्लस एक्स वाई आ जाएगा, लेकिन यहां माइनस आ जाएगा x square minus y square, ठीक है, और आ जाएगा x square minus y square plus minus x y, ठीक है। तो एक बार प्लस एक बार माइनस, लेकिन यहां जो x square plus y square चल रहा था अभी तक, इसके बीच में x square minus y square आ गया। इसका फॉर्मूला होता है एक्स के घात चार यानी एक्स के x to the power of four plus y to the power of four minus three x square y square minus three x square y square, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को आप नोट डाउन करके रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। और ये वाला जो फॉर्मूला है ये अभी तक जो हम पैटर्न देख रहे हैं इसका लास्ट पैटर्न है, ठीक है। तो इसका एक सवाल मैं लूंगा, उसके बाद फिर हम आगे दूसरे पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस भी इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए अब पहले समझ लेते हैं ये आया है, ऐसा है तो क्यों है, ऐसा क्यों आया उसको समझ लीजिए। तो देखिए यहां पर अब x square minus y square आपको दिख रहा है, तो x square minus y square का स्क्वायर क्या होता है ये पहले देखिए। X square minus y square का होल स्क्वायर क्या होता है ये समझना होगा। इसका होल स्क्वायर हो जाएगा x के घात चार प्लस y के घात चार, लेकिन आगे आएगा minus two x square y square, minus two x square y square, ठीक। जब भी आपने देखा कि ये a plus b into a minus b के फॉर्मेट में है, a plus b into a minus b कैसे बनता है, a square minus b square से बनता है। तो अगर आप देखेंगे अभी तक मैंने क्या किया था, यहां से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को उठा के दूसरे तरफ भेजा था, लेकिन अगर आप यहां से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को दूसरे तरफ भेजेंगे तो ये तो पहले से माइनस में है, और अगर इधर भेजेंगे तो प्लस में आ जाएगा, यानी x a square minus b square का फॉर्मेट नहीं बनेगा। तो मैं यहां क्या करूंगा, अब मैं x square minus y square के होल स्क्वायर में माइनस का एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर दोनों तरफ कर दूंगा, यानी एक्स्ट्रा ये टर्म मैं यहां पर डाल दूंगा। तो ये क्या हो गया, एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार, ठीक है, और माइनस क्योंकि मैंने एक्स्ट्रा डाला तो यहां पर minus three x square y square आ जाएगा। अब क्लियर है यहां पर कि ऐसा क्यों हो रहा है, माइनस थ्री क्यों आ रहा है। इस टर्म को देखिए, इस टर्म का मतलब क्या ये है एक्स वाई का होल स्क्वायर, क्या है ये, एक्स वाई का होल स्क्वायर है ये। और जैसे ही आपने देखा कि एक्स वाई का होल स्क्वायर है, यहां से आप समझ जाएंगे कि ये a square minus b square के फॉर्म में, a square minus b square का फॉर्मूला होता है a plus b into a minus b. A plus b क्या है तो x square minus y square plus x y, और ए माइनस बी क्या है तो x square minus y square minus x y, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। अब चलते हैं उसी क्वेश्चन में जो हम डिस्कस कर रहे थे। तो अब वापस आते हैं इस सवाल में। इस सवाल में देखिए क्या दिया हुआ है, यहां दिया हुआ है x के घात चार माइनस यानी प्लस y के घात चार minus three x square y square बराबर इतना, और x square minus y square plus x y बराबर इतना। आपको जो फाइंड करना है वो क्या फाइंड करना है, आपको ये फाइंड करने को कहा गया। मतलब आपको अगर यहां पर एलसीएम लेंगे तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आएगा, ये एक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा तो यहां और माइनस वाई स्क्वायर इस तरीके से आ जाएगा। यही हमको फाइंड करने को कहा गया। चलिए अब समझिए यहां पर 34 दिया हुआ है और 34 में क्या मल्टीप्लाई करने पर आएगा 884। तो आप इस चीज को भली भांति जानते हैं, 884 डिवाइडेड बाय 34 कर लीजिए, दो से कटेगा 17, यहां पर दो से काटोगे तो 442 आ रहा है, 17 से इसको काटोगे दो बार 34 और 102 आ रहा है मतलब 26, मतलब 34 में 26 से मल्टीप्लाई करने पर 884 बनता है। तो ये 34 क्या है, 26 क्या है, 884 क्या है।
इसको थोड़ा सा समझिए। 884 का मान तो डायरेक्टली इसका वैल्यू दिया है, और ये जो 34 है, ये 34 इसका वैल्यू है किसका, तो x square minus y square plus x y का। तो 26 क्या है, तो 26 इसका मतलब ये होगा एक्स स्क्वायर, ठीक, minus y square minus of x y का वैल्यू होगा कि नहीं होगा, ठीक, यही होगा इसका वैल्यू, क्योंकि जब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आ रहा है एक्स के घात चार प्लस वाई के घात चार minus three x square y square, तो ये इसका वैल्यू है। सवाल में क्या निकालना है आपको, पहले x square minus y square निकालना है। तो x square minus y square निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, x square minus y square directly होता है इन दोनों को जोड़ के आधा करना। इन दोनों को जोड़ोगे तो चौंतीस प्लस छब्बीस जो कि कितना हो गया साठ, सिक्सटी डिवाइडेड बाय टू करोगे तो इसका वैल्यू थर्टी आ रहा है। क्लियर। इसके बाद आपको एक्स वाई का वैल्यू भी चाहिए क्योंकि नीचे एक्स वाई है, तो अगर एक्स वाई निकालना है तो प्लस वाले से माइनस को माइनस करना होगा, मतलब ये चौंतीस है, चौंतीस माइनस इतना करोगे तो twenty, thirty four minus twenty six divided by two करना होगा, मतलब चार माइनस माइनस चार हो गया आठ, आठ डिवाइडेड बाय दो करोगे तो चार आएगा, ठीक। मतलब ये हो गया थर्टी डिवाइडेड बाय चार का स्क्वायर होता है सोलह, अगर मैं इसे दो से काटूं तो ऊपर पंद्रह नीचे आठ आएगा, fifteen by eight is the correct answer. तो बी जो है सवाल, डी जो है ऑप्शन है, ये सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गई सारी बातें। चलिए अब मैं इस फॉर्मेट को यहां से चेंज करूंगा कि जितने भी चीजें हमने देखी, जो हमने फॉर्मेट जिसके बारे में बोला था कि इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ये इसके सारे फॉर्मेट मैंने डिस्कस कर लिए, ठीक है। तो अगर एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो आपसे डेफिनेटली बनेगा, ठीक। कुछ क्वेश्चंस और मैं प्रैक्टिस शीट में डलवा दूंगा, इस वीकेंड के जो प्रैक्टिस शीट आएंगे उसमें, उससे आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। कुछ भी डाउट है आप टेलीग्राम ग्रुप डिस्कशन वाला जो ग्रुप बना हुआ है, टेलीग्राम चैनल अलग है, ग्रुप डिस्कशन अलग है, उसमें आप डालेंगे तो वहां पर मैं डिस्कस कर लूंगा, चाहे वो पीडीएफ से रिलेटेड है, लेक्चर से रिलेटेड है, प्रैक्टिस शीट से रिलेटेड है, जो भी सवाल हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं उससे कुछ भी डाउट है आप वहां पूछ सकते हैं ग्रुप डिस्कशन में। चलिए अब मैं यहां से आता हूं value value putting, value putting approach. देखिए वैल्यू पुटिंग के ऊपर मैंने पहले भी आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाया था, अब यहां पर एक बार और समझ लीजिए कि इस तरीके के सवाल को कैसे लगाना है। यहां पर आप देख रहे हैं कि एक इक्वेशन है, कितना इक्वेशन है भाई, एक इक्वेशन है क्योंकि एक ही बार इक्वल टू लगा है, एक इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है, और साथ में आपको तीन वेरिएबल दिए हुए हैं। कितने वेरिएबल दिए हुए हैं, तीन वेरिएबल दिया हुआ है। क्या क्या वेरिएबल है भाई, तो तीन वेरिएबल है, एक है x1, दूसरा है x2 है और एक तीसरा है x3। तो जब भी वेरिएबल की संख्या ज्यादा हो जाए इक्वेशन की संख्याओं से तो ये सॉल्वेबल नहीं होता, ठीक है। अगर वेरिएबल की संख्या इक्वेशन की संख्याओं से ज्यादा हो जाए तो ये सॉल्वेबल नहीं होता। लेकिन अगर फिर भी एग्जामिनर आपसे इसका वैल्यू पूछ रहा है तो इसका मतलब आप इसमें से इन दोनों का जो डिफरेंस है, इन दोनों का डिफरेंस कितना हो गया दो, तो दो वेरिएबल को आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हैं यानी मान सकते हैं।
मान के चलिए कोई भी वैल्यू और उत्तर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो मान के आपको चलना है, कोई भी वैल्यू आप मान लीजिए जो आपको सबसे कंफर्टेबल है। तो कुछ वैल्यूज मैं यहां लिख लेता हूं, जैसे कि फॉर एग्जांपल 0, माइनस वन, वन, ठीक है, 2, 3, इस तरीके के छोटे छोटे वैल्यूज से आप स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके के छोटे छोटे वैल्यूज से जो है फटाफट आंसर निकल के आ जाता है। तो देखिए जैसे ही मैंने देखा यहां पर इस तरीके से चल रहा है चीजें, तो मैं क्या करूंगा, x2 को 0 मान लेता हूं और x3 को भी 0 मान लेता हूं, x2 और x3 को 0 मान लेते हैं। दो वेरिएबल मानेंगे और तीसरे वेरिएबल को वही मानेंगे जो इक्वेशन हमको दे रहा है, ठीक है। तो दो वेरिएबल हम मान सकते हैं, लेकिन तीसरा वेरिएबल को आपको इक्वेशन जो कह रहा है वो लेना पड़ेगा, ठीक। तो जैसे ही मैंने 0 लिया तो x2 0 हो गया, x3 भी 0 हो गया, ये तो पूरा का पूरा 0 हो गया, यानी 0 बराबर हो गया four into four into four plus x one, ठीक। तो ये 4 तो हट ही जाएगा यहां से, मतलब 4 प्लस एक्स वन का वैल्यू जो है, 4 प्लस एक्स वन का वैल्यू जो है वो कितना आ रहा है, तो वो आ रहा है 0। मतलब एक्स वन का वैल्यू यहां से कितना आ गया, तो आप कहेंगे सर एक्स वन का वैल्यू माइनस का 4 आ गया, माइनस का 4 आ गया। तो x, x two x three को मैंने 0 लिया तो एक्स वन माइनस चार आ गया। अब फाइंड क्या करना है, आपको फाइंड करना है one by two plus x one plus one by two plus x three, one by two plus x two, यानी एक्स टू यहां है, एक्स थ्री यहां है, ठीक, ये एक्स टू है, ये एक्स थ्री है, ये फाइंड करना है, ठीक। अब इसमें वैल्यूज डाल दीजिए। तो देखिए कभी भी वैल्यू पुटिंग अप्रोच में आप इस तरीके से वैल्यू को यूज करिए कि यहां पर जो ऑप्शन है वो सेम ना हो, ऐसा ऑप्शन आप ना ले, क्योंकि यहां तो नंबर्स है, लेकिन कई बार वेरिएबल्स में भी रहता है, तो आप वेरिएबल्स ऐसे तरीके से चुनिए कि वहां पर कोई भी ऑप्शन सेम ना आए। साथ ही साथ आप इस चीज का ध्यान भी रखेंगे कि, आ, वैल्यू जो है वो अनडिफाइंड ना हो जाए, मतलब जीरो बाय जीरो फॉर्मेट में ना आए। जीरो बाय जीरो फॉर्मेट में आ गया तो भी ये इस तरीके का वैल्यू हम नहीं लेंगे। साथ में हम ऐसा भी वैल्यू नहीं लेंगे कि कोई नंबर यहाँ पे आ गया, जैसे 16 आ गया और नीचे 0 आ गया, इस तरीके के एक्सप्रेशंस से हम लेने पे बचेंगे कि वैल्यू या तो यहाँ 0 ना आ जाए या फिर यहाँ पर वन बाय जीरो के फॉर्मेट में ऑप्शन ना आ जाए, इस तरीके के फॉर्मेट से हम बचेंगे कि हम ना लें। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल माइनस टू, अगर मैं माइनस टू लेता हूं तो टू माइनस टू तो जीरो हो गया, वन बाय जीरो हो गया, तो वन बाय जीरो नहीं लेना, इस तरीके के एक्सप्रेशन को लेने से बचना है, ठीक। चलिए अब इसमें देखिए वैल्यू आ जाएगा one by two minus four, यानी माइनस टू आ गया, plus one by two plus zero तो टू हो गया, प्लस वन बाय टू। अब one by two minus one by two है, ये दोनों कट जाएंगे, आंसर तो सिंपल सा वन बाय टू आ गया, ठीक। तो कैलकुलेटिव सवाल है, लेकिन जब आपके पास वैल्यू पुटिंग का हथियार है इसको यूज करिए और यहां पर लगाइए इस तरीके के सवाल में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और सवाल देखते हैं वैल्यू पुटिंग से related. Three x plus five y plus seven z बराबर है forty nine, nine x plus eight z plus twenty one बराबर है इतना वन ट्वेंटी सिक्स। तो three x plus five y plus seven z बराबर कितना फोर्टी नाइन। दूसरा है nine x, nine x y plus eight y plus twenty one Z का वैल्यू दिया हुआ है आपको वन ट्वेंटी सिक्स, यही दिया हुआ है, ठीक। चलिए अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही आपने देखा कि तीन वेरिएबल दो इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है दो इक्वेशन है, तो नंबर ऑफ वेरिएबल ज्यादा होगा तो सॉल्व नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी एग्जामिनर आपसे बोल रहा है भाई y का मान बताइए, तो y का मान कैसे निकाल सकते हैं? तो इसमें क्या करना होगा, x या z में से किसी एक को कुछ मानना होगा। मैं मान लेता हूं z को जीरो, z को जीरो मान लेता हूं, ठीक, z को जीरो मान लेते हैं, z को जीरो मानोगे तो ये भी जीरो, ये भी जीरो। अब इसको सॉल्व करना है तो मुझे समझ में आ रहा है y निकालना है। y निकालने के लिए आपके पास ये दोनों एलिमिनेट हो जाना चाहिए, मतलब इस पूरे एक्सप्रेशन को मैं क्या करूंगा, तीन से गुणा कर देता हूं। तीन से गुणा करने पर ये भी नौ, ये भी नौ, तो नाइन एक्स प्लस पंद्रह वाई बराबर वन फोर्टी सेवन हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो नाइन एक्स नाइन एक्स कट जाएगा, आठ वाई में यानी पंद्रह में से आठ गया तो बचा सात वाई, और वन फोर्टी सेवन में से इतना गया तो बचा ट्वेंटी वन, मतलब y का मान कितना हो गया, तो y का मान हो गया थ्री, ठीक है। Y का वैल्यू कितना हो गया तो थ्री हो गया। C is the correct answer, यहां पर क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, ठीक है। यहां पर दिया हुआ है x square plus y square plus, यानी x square minus y square का cube plus y square minus z square का क्यूब, ठीक है। और यहां दिया हुआ है z square minus of x square का क्यूब डिवाइडेड बाय नीचे एक्स एक्स माइनस वाई का whole cube plus y minus z का whole cube plus z minus x का होल क्यूब का वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है। तो कैसे इसको सॉल्व किया जाए, कुछ ऐसा वैल्यू आपको सोचना है कि यहां पर वैल्यू जो है वो जीरो ना हो, यानी कि सपोज करिए आप इस तरीके के ऑप्शन को चूज करेंगे कि सारे ऑप्शन अलग-अलग आए, पहली बात। दूसरी बात, यहां पर कोई भी इनफाइनाइट ना बने, तो आप फॉर्मूले से तो इसको लगा ही सकते हैं क्योंकि आपके पास ये दिया हुआ है a plus b plus c zero है तो a cube plus b cube plus c cube three a b c होता है। इस तरीके से आप इसको बेसिक से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। और शॉर्ट अप्रोच ये होगा कि हम यहां पर कुछ वैल्यू एज्यूम करें, जैसे कि मैं सपोज करता हूं मैं z को ले लेता हूं जीरो, z को मैं मान लेता हूं जीरो थोड़ी देर के लिए, z को जीरो मानूंगा तो यहां x प्लस वाई आएगा, ठीक है। और यहां पर ये वाला वैल्यू जो है ये जीरो बन जाएगा, ये z और ये z जीरो हो गया, मतलब पहला ऑप्शन क्या बन रहा है, तो पहला ऑप्शन बन रहा है x plus y into x y बन रहा है। अब देखिए ये पहला वाला ऑप्शन और तीसरा वाला ऑप्शन थोड़ा सा कंफ्यूज आपको कर सकता है, तो यहां पर हम क्या कर सकते हैं, कुछ ऐसे वैल्यूज ले लें, जैसे कि मैं ले लेता हूं x को मैं ले लेता हूं टू और y को मैं ले लेता हूं वन, x को टू और y को वन ले लेते हैं, x को टू और y को वन, अच्छा ठीक है, यहां पर आप फंस जाएंगे क्योंकि ये दोनों जो है थ्री थ्री, ये भी थ्री बन रहा है, ये भी थ्री बन रहा है, तो x को टू y को माइनस वन ले लेते हैं, x को टू y को माइनस वन ले लेते हैं, ठीक। तो ये ये वाला जो ऑप्शन है सी वाला ऑप्शन ये बन जाएगा आपका वन, ये वाला जो ऑप्शन है टू माइनस ऑफ वन करोगे तो वन आएगा और टू माइनस वन करोगे तो ये वाला ऑप्शन आपका माइनस टू बन जाएगा। तो जिस ऑप्शन से मतलब कि यहां पर या तो माइनस टू या तो जीरो या तो वन आएगा, कैसे, x को टू y को माइनस वन और z को यहां पर हमने क्या लिया है तो z को हमने जीरो लिया है, ठीक। X को टू y को माइनस वन और z को जीरो, इन तीनों में से आपको यहां पर वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है ऊपर वाले वैल्यूज में, ठीक है।
तो अब यहाँ से z zero हो गया, ये वाला z भी जीरो हो गया, ये z zero हो गया, ये भी z zero हो गया। तो x square minus y square, x कितना था, दो था, तो चार बन गया, माइनस वन का होल क्यूब, ठीक, प्लस ये बन जाएगा आपका वन, माइनस एक्स स्क्वायर है। अब माइनस एक्स स्क्वायर का होल क्यूब करोगे तो माइनस ऑफ चार बन जाएगा, माइनस ऑफ चार का होल क्यूब करना है, मतलब बताइए भाई यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस चार, चार का स्क्वायर मतलब चार है ये, तो माइनस चार का होल क्यूब करोगे तो माइनस सिक्सटी फोर आ जाएगा। नीचे देखते हैं क्या आ रहा है, ये है भाई आपका टू, एक्स क्या है टू, माइनस माइनस वाई करोगे तो अब प्लस वाई बन जाएगा, मतलब थ्री हो जाएगा, थ्री का क्यूब है ना, ठीक है, प्लस यहाँ पर माइनस वन आएगा क्योंकि माइनस वन है ये, माइनस यहाँ पर x का होल क्यूब है तो x कितना है टू है, तो माइनस टू का होल क्यूब हो जाएगा, यानी यहाँ पर वैल्यू जो आएगा वो आएगा माइनस टू का होल क्यूब, ठीक। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए ये क्या है, ये बन गया आपका ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ट्वेंटी सेवन प्लस वन करोगे तो ट्वेंटी एट आ रहा है, माइनस का सिक्सटी फोर आ जाएगा ऊपर, और नीचे क्या आ रहा है तो भाई ये है ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन माइनस एट करोगे और माइनस नाइन, मतलब ये माइनस एट है माइनस नाइन, तो यहाँ पर नीचे अट्ठारह आ रहा है, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस बताइए कितना हो गया, ठीक है। अगर यहाँ चौदह है, चौदह में से आठ गया तो बचा छह, फिर ये पांच है, पांच में से तीन गया तो बचा छत्तीस, माइनस छत्तीस डिवाइडेड बाय अट्ठारह, इसको कैंसिल आउट करोगे तो माइनस टू आ रहा है। अब कौन सा ऑप्शन था जो माइनस टू बन रहा था, केवल पहला वाला ऑप्शन माइनस टू बन रहा था और यही ए हमारा उत्तर हो जाएगा। तो ये हो गया भाई वैल्यू सब्स्टिट्यूशन वाला अप्रोच। लेकिन आप यहां पर थोड़ा सा इस तरीके से भी इसको देख सकते हैं कि जब मैं इसको जोड़ूं, ये अगर कैपिटल ए है, कैपिटल बी है और कैपिटल सी है, A plus B plus C क्या हो रहा है, A plus B plus C zero हो रहा है कि नहीं? बेसिक अप्रोच से मैं अभी आपको बताऊंगा। तो ये हो जाएगा भाई थ्री ए बी सी का वैल्यू होगा, क्योंकि ये A cube plus B cube plus C cube है। जब भी A cube plus B cube plus C cube दिया है तो ये ए थ्री ए बी सी के बराबर होता है, और थ्री ए बी सी के बराबर कब होता है, जब A plus B plus C equal to zero होगा। अगर A plus B plus C equal to zero है तो A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी होगा। क्लियर? तो यहां से ये जो ऊपर वाला वैल्यू है इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, three into X square minus Y square, और यहां पे Y square minus Z square और Z square minus X square, ठीक, डिवाइडेड बाय ये वैल्यू हो जाएगा three into X minus Y और थ्री, या क्योंकि यहां भी X plus X minus Y plus Y minus Z plus Z minus X करोगे, तीनों को जोड़ने पर वैल्यू जीरो आ रहा है। तो यहां पर भी X cube plus Y cube, मतलब इस, इन तीनों का क्यूब है तो three into X minus Y into Y minus Z into Z minus X होगा, तो वाई माइनस जेड, ठीक है, और साथ में यहां पर लास्ट में आ जाएगा जेड माइनस एक्स। क्लियर? इसको सॉल्व करिए। देखिए यहां से जो वैल्यूज है इसको काटोगे तो यहां पर x प्लस जेड आएगा, क्योंकि ये है क्या, ये a plus B into A minus B के फॉर्म में, तो z minus x तो इससे कट जाएगा, z plus x ऊपर बचेगा, ये इसको काट देगा तो ऊपर y plus Z आ जाएगा, और ये इसको काट देगा तो ऊपर x प्लस वाई आ जाएगा, तीन प्लस तीन जो है ये दोनों कट गए, तो x plus y, y plus z, z plus x यहाँ पर पहले ऑप्शन में है, तो ये सवाल का सही उत्तर है। तो आप यहाँ पे माइंड से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ये सारी चीजें अगर आप माइंड में कैलकुलेट करना सीख गए तो फटाफट कैलकुलेशन हो जाएगा। तो आप इसको देखते साथ समझिए कि a plus B plus C zero है, और a plus B plus C zero होने पर हमने पिछले वाले वीडियो में इस चीज को सीखा हुआ है। एक बार रिवाइज कर लेते हैं ये फॉर्मूले को जो हमने लास्ट क्लास में सीखा था, ठीक है। यहां से हमने फॉर्मूला सीखा था ये वाला कि a cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर a plus B plus C होता है। तो जब भी a plus B plus C zero हो गया तो राइट हैंड साइड जीरो होता है, a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी होता है। इस फॉर्मूले को हम यहां पर यूज किए इस सवाल में, ठीक है। चलिए यहां से इसको सॉल्व करिए, दिया हुआ है one by one minus x के पावर चार, तो ए का मान आपको निकालना है, तो वन माइनस एक्स के पावर चार divided by one plus x, division में है तो मल्टीप्लीकेशन में कन्वर्ट हो जाएगा, x divided by one plus x square, ठीक, और multiplied by one by x minus x into one minus x आ रहा है, ठीक, x multiplied by one minus x यही आ रहा है। तो सिंपल ही है इसको कैलकुलेट करना, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे ये x और x तो कट गया। अब ये वन माइनस एक्स और वन प्लस एक्स क्या है, ये वन माइनस एक्स और वन प्लस एक्स मिलकर बनाएगा वन माइनस एक्स का स्क्वायर। क्या बनाएगा, वन माइनस एक्स का स्क्वायर। और ये वन माइनस एक्स का स्क्वायर और वन प्लस एक्स का स्क्वायर, ये a plus B into A minus B के फॉर्मेट में, तो ये दोनों मल्टीप्लाई होके क्या बनाएंगे, तो ये बना, बनाएंगे भाई वन माइनस एक्स की घात चार। तो ये भी कट गया, ये भी कट गया, सारी चीजें तो कटी जा रही है, ए का वैल्यू आ जाएगा वन, ठीक है। तो वैल्यू पुटिंग की यहाँ कोई जरूरत नहीं है, नॉर्मली ही जल्दी हो जा रहा है। अगर आप फिर भी वैल्यू पुटिंग करना चाहते हैं तो आप इसमें x का मान कुछ भी डालिए जिससे कि ये वैल्यूज जो है आपको डिफरेंट वैल्यूज दे, ठीक है। तो कोई ऐसा वैल्यू डालिए जिससे यहाँ अलग आंसर है। जैसे मैं x को टू मान लेता हूं, तो x को टू मान के आप फटाफट इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए अगर मैं x को टू मानूंगा तो सारे ऑप्शंस अलग आएंगे। ये वाला जो ऑप्शन है ये हाफ हो जाएगा वन बाय टू, ठीक। अगर मैं x को टू डालता हूं तो a का वैल्यू हो जाएगा वन माइनस सोलह, वन माइनस सोलह मतलब माइनस का पंद्रह, divided by one plus two है मतलब यहां पर थ्री आ जाएगा। डिवीजन को मल्टीप्लीकेशन में कन्वर्ट करते हैं तो x ऊपर जाता है, x को हमने माना है टू, वन प्लस एक्स का स्क्वायर हो जाएगा यानी वन प्लस चार हो जाएगा तो पांच आएगा। मल्टीप्लीकेशन में one divided by two into minus one है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, सारे ऑप्शंस अलग-अलग हमने कर दिया। थ्री इंटू फाइव पंद्रह हो गया, माइनस वन माइनस वन कट गया, टू और टू कट गया, मतलब वन उत्तर आ रहा है। तो x को मैंने टू लिया है यहां पर वैल्यू पुटिंग, क्योंकि यहां टू डालने से ये सारे ऑप्शंस अलग-अलग आ रहे हैं। जीरो में डालूंगा तो ये वाला वैल्यू जो है जीरो हो जाएगा ऊपर जाने पर, और साथ में ये जीरो बाय जीरो फॉर्मेट में भी आ रहा है तो इससे आप जीरो लेने से बचिए, ठीक है। साथ में ये वन बाय जीरो हो जाता है, इनफाइनाइट हो जाता है, तो ऐसे चीजों से बचिए जो इनफाइनाइट वैल्यू दे रहा है या वन बाय इनफाइनाइट या इस तरीके का वैल्यू दे रहा है, तो आप इसको नहीं डाल सकते। तो मैंने आपको शुरुआती तौर पर बताया x को one, minus one, zero, two, ये सारी छोटी-छोटी वैल्यूज से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, वैल्यू पुटिंग।
A plus B plus C zero है, आपको बताना है A square plus B square plus C square divided by A square minus B C का वैल्यू क्या है। तो देखिए सॉल्व करने के तरीके अनेक हैं, आप यहां पर बेसिक से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, ए का वैल्यू हो गया B square B plus C का मान, ठीक है, ए, ए का वैल्यू क्या हो गया तो बी प्लस सी हो गया। अब यहां पर इसका स्क्वायर कर दीजिए तो यहाँ ए स्क्वायर का वैल्यू कुछ आ जाएगा B square plus C square plus two B C इस तरीके से। तो आप वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करके ऊपर नीचे कैंसिल आउट करके सॉल्व कर सकते हैं। बट हमें यहां पर वैल्यू सब्स्टिट्यूशन सीखना है, तो मैंने ये देखा कि एक इक्वेशन वेरिएबल तीन है, एक इक्वेशन है वेरिएबल तीन है, तो मैं अपने मर्जी से यहां पर कुछ कैलकुलेशंस कर सकता हूं। जैसे कि मैं अगर b को इज इक्वल टू सी करके मैं डाल दूं कितना, तो यहां पर अगर मैं b को वन ले लूं और c को माइनस वन ले लेते हैं, ठीक, b को ले लेते हैं वन और c को ले लेते हैं माइनस वन, तो ऐसे केस में a बराबर हो जाएगा जीरो, क्योंकि अगर ये वन है माइनस वन है तो जीरो बन गया, तो a का वैल्यू क्या आएगा, जीरो आएगा। तो दो वेरिएबल इंडिपेंडेंट है लेकिन एक वेरिएबल डिपेंडेंट है। B और C के वैल्यू के ऊपर a depend करता है, तो B और C को मैंने मान लिया, लेकिन a को मैंने वही लिया जो यहां इक्वेशन से पता चला। अब यहां से इसको सब्स्टिट्यूट करिए तो ये a तो जीरो हो जाएगा, वन का स्क्वायर भी वन होता है, माइनस वन का स्क्वायर भी वन होता है, तो ऊपर तो टू आ रहा है, माइनस नीचे b है तो वन होगा, माइनस c है मतलब c का माइनस वन है तो माइनस वन आएगा, तो ये टू आंसर दे रहा है, तो टू इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है ये वाला क्वेश्चन? चलिए बढ़ते हैं आगे इसके बाद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर वैल्यू पुटिंग लगाने की कोशिश करिए। आपके पास दो इक्वेशन है, पहला इक्वेशन ये दूसरा इक्वेशन, और आपको अल्टीमेटली यहां इसका वैल्यू फिर भी निकालने को कह रहा है, तो ये सॉल्वेबल नहीं है क्योंकि चार वेरिएबल है दो इक्वेशन, तो चार माइनस टू करोगे तो टू आएगा, मतलब दो वेरिएबल को कुछ भी मान सकते हैं। मैं अपनी मर्जी से बी को जीरो मान लेता हूं, डी को जीरो मान लेता हूं। जैसे ही बी को जीरो माना तो इसका मतलब ए स्क्वायर का वैल्यू जो है ये हो गया टू, और अगर मैंने डी को जीरो माना तो सी स्क्वायर का वैल्यू हो गया वन। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। अब क्योंकि मैंने दो वैल्यू माना है तो बाकी दो वैल्यू वो निकलेगा जो हमने इक्वेशन से निकाला है। ऐसा नहीं कि हमने यहां पर सारे वैल्यूज नहीं मान सकते, तो इक्वेशन भी सेटिस्फाई होना चाहिए। तो एक वेरिएबल मैंने यहां से माना है, एक वेरिएबल यहां से माना, तो मैंने बी और डी को जीरो मान लिया। फाइंड क्या करना था, इसको फाइंड करना था, तो बी जीरो डी भी जीरो, यहां से बी डी दोनों जीरो, मतलब ए स्क्वायर सी स्क्वायर जो है हमारा उत्तर हो जाएगा। ए स्क्वायर का वैल्यू भी टू है, सी स्क्वायर का वैल्यू भी टू है, तो टू इंटू वन हो गया, आंसर टू हो जाएगा। सी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर? चलिए वैल्यू पुटिंग इस तरीके से आप लगा सकते हैं, जहां पर आपके वेरिएबल की संख्या ज्यादा है, इक्वेशन की संख्या कम है, वहां पर आप वैल्यू पुटिंग लगा के सॉल्व कर सकते हैं। अगला सवाल देखिए, a plus B plus C zero है, तो आपको बताना है कि A square by B C plus B square by C A plus C square by A B का वैल्यू क्या है। यहां पर आप ना ए को जीरो ले सकते हैं, ना बी को जीरो ले सकते हैं, ना सी को जीरो ले सकते हैं। तो एक तो तरीका है कि बेसिक अप्रोच लगाइए, तो बेसिक अप्रोच क्या होगा कि ए बी सी इसका एलसीएम हो गया, और क्योंकि यहाँ a नहीं है तो ऊपर का वैल्यू a से मल्टीप्लाई होगा, a cube बनेगा। ये यहाँ पे b नहीं है, ऊपर का वैल्यू b से मल्टीप्लाई होगा, b cube बनेगा। यहाँ c नहीं है, ऊपर का वैल्यू b c से मल्टीप्लाई होगा, c cube बनेगा। और जब भी a plus B plus C zero होता है तो a cube plus B cube plus C cube का value three A B C होता है। तो three A B C divided by A B C करोगे तो A B C A B C cut गया, थ्री इसका आंसर हो जाएगा। ये हो गया बेसिक अप्रोच, ठीक। ये भी तेज ही है, यहाँ पर वैल्यू पुटिंग की कोई आवश्यकता नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पर इस अप्रोच से भी बताया और फटाफट आप कैलकुलेट कर सकते हैं। बस आपको रिजल्ट पता होना चाहिए, जब a plus B plus C zero होता है तो a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी होता है। तो आप इसको माइंड में कैलकुलेट करके डायरेक्टली थ्री मार्क कर सकते हैं। यदि आप यहाँ पर दूसरा अप्रोच सीखना चाहते हैं यानी कि वैल्यू पुटिंग, तो आप इस तरीके के वैल्यूज लेंगे जो यहाँ पर जीरो ना हो। जैसे कि मैं इसको टू ले लेता हूं, इसको माइनस वन, इसको minus one, two minus minus one minus one करने पर जीरो आता है, तो ये बन जाएगा आपका चार divided by minus one into minus one, one हो गया, प्लस बी स्क्वायर है तो बी स्क्वायर होता है भाई one divided by two into S, मतलब यहां पर आपका बी स्क्वायर क्या है तो वन माइनस वन का स्क्वायर तो वन हो गया, और नीचे टू इंटू माइनस वन यानी कि यहां माइनस टू आएगा। सेम चीज यहां पर भी आप देखेंगे तो वन डिवाइडेड बाय टू आएगा यानी माइनस टू हो जाएगा। मतलब कि आपको चार में से आधा और आधा माइनस करना है, यानी चार माइनस एक करना है जो कि थ्री होगा। तो ऐसे भी आपका आंसर जो है वो डी आ रहा है, ठीक है। तो वैल्यू पुटिंग से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैंने यहां पर आपको directly two minus minus one इसलिए कहा है कि मैंने इसको माना, इसको भी माना, दो वैल्यूज मैंने माने तो तीसरा वैल्यू ऑटोमेटिकली माइनस वन होगा। या आप बी सी को मान लीजिए माइनस वन माइनस वन तो ऑटोमेटिकली ए टू हो जाएगा। ऐसी कोई वैल्यू मान, नहीं मान सकते कि जो यहाँ इनफाइनाइट वैल्यू दे दे, जैसे ए बी सी को अगर मैं जीरो ले लूं तो इनफाइनाइट आएगा, तो इससे बचना है हमें, ठीक है। तो कुछ स्मार्टली हमें ऑप्शंस को चूज करना है कि वैल्यूज क्या लगाए। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है x plus Y plus Z बराबर जीरो है, तो आपको इस वैल्यू का मान निकालना है कि इस पूरे एक्सप्रेशन का मान क्या होगा, ठीक। तो आइए सॉल्व करते हैं इसको। यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि वैल्यूज अगर y plus z है, ठीक है, y plus z आपको दिख रहा है कहां पे, यहां पर y plus z दिख रहा है, ठीक है, ये y plus z आपको दिख रहा है, क्योंकि माइनस कॉमन निकालोगे तो x minus y plus z ही तो आएगा, यानी माइनस का y plus z है। अब माइनस का y plus z है क्या, ये माइनस y plus z दूसरे तरफ भेज दीजिए, माइनस y plus z का मतलब कुछ और नहीं है, प्लस का x है, मतलब ये x plus x है, दो बार x हो गया। तो ये जो वैल्यू है एक्चुअली कुछ और नहीं है, ये है आपका टू एक्स बाय टू, ये जो वैल्यू है टू एक्स बाय टू है और उसका होल क्यूब है, मतलब ये हो गया x का क्यूब, ये पूरा हो गया x का क्यूब, मतलब x का क्यूब प्लस यहां से आपका आ जाएगा y का क्यूब प्लस यहां से आपका आ जाएगा z का क्यूब। और जब आप इसमें देख रहे हैं कि x plus y plus z zero है तो x cube plus y cube plus z cube हो जाता है three x y z, three x y z. तो इस सवाल का सही उत्तर जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए, ठीक है।
लेकिन अगर आप यहाँ पर बेसिक्स से नहीं सॉल्व करके कुछ और अप्रोच लगाना चाहते हैं, ठीक, तो यहाँ पर हम जीरो नहीं ले सकते, क्योंकि जीरो लेते साथ ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, एक्स वाई जेड किसी को भी जीरो नहीं ले सकते। आंसर तो यही आएगा ना, तो आप जीरो में ही फंसेंगे क्योंकि इसका आंसर भी जीरो आएगा, इसका भी जीरो आएगा। तो कुछ और ऑप्शंस सोचने की कोशिश करिए कि क्या हम यहाँ पर चूज करें। तो अभी अभी हमने देखा था, क्या लिया था हमने, यहाँ पर लिया था two minus one minus one, इसको लेकर देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं दो को एज्यूम करूँ तो तीसरा ऑटोमेटिकली एज्यूम हो जाएगा। Y के जगह माइनस वन आएगा, z के जगह प्लस वन, माइनस वन फिर से, तो ये प्लस वन हो गया और माइनस का टू हो गया, डिवाइडेड बाय टू का होल क्यूब, ठीक। Z यहाँ पर है और y minus में, तो ये दोनों तो कट जाएंगे, यानी माइनस टू बाय टू का होल क्यूब हो रहा है फिर से एक बार। यहां पर y भी माइनस में, x भी माइनस में, तो x का मान हमने क्या लिया है, टू लिया है, x का मान हमने टू लिया है, माइनस ऑफ माइनस प्लस होता है तो प्लस वन प्लस वन करोगे तो प्लस का टू हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू का होल क्यूब हो जाएगा, ठीक। अब इसको सॉल्व करिए तो यहां से आप देखेंगे कि माइनस वन प्लस वन तो कट ही गया था, मतलब ये है भाई माइनस वन का होल क्यूब तो माइनस वन आएगा, ये है आपका अगेन माइनस वन का होल क्यूब तो माइनस वन आएगा, और लास्ट वाले को यदि हम देखें तो लास्ट वाला वैल्यू बन जाएगा प्लस का चार डिवाइडेड बाय टू यानी टू का क्यूब। तो एक्चुअली वैल्यू यहां पर ये हो गया माइनस टू प्लस का एट, यानी कि वैल्यू कितना आ रहा है, तो यहां से वैल्यू आ रहा है सिक्स का। अब जीरो गलत है, थ्री भी गलत है, टू भी गलत है। यहां थ्री एक्स वाई जेड था, इसमें अगर मैं एक्स वाई जेड डालूं, एक्स का मान हमने टू माना है, वाई का मान माइनस वन माना है, जेड का मान माइनस वन ना, तो सिक्स ही आ रहा है, सेम है। तो वैल्यू पुटिंग से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, या आपके पास अगर x plus y plus z है उसको आप इज इक्वल टू जीरो करते हैं, x cube plus y cube plus z cube का value three x y z आता है, ठीक है। तो वैल्यू पुटिंग से भी आपने सीख लिया इसको, और नॉर्मल तरीके से यानी कि x plus y plus z equal to zero पर x cube plus y cube plus z cube x three x y z होता है, इससे भी हमने सीख लिया। चलिए चलिए एक आखिरी सवाल और देखते हैं। यहाँ पर दिया है a plus b equal to one है और साथ में दिया हुआ है a के घात चार प्लस बी के घात चार minus a cube minus b cube minus a two a square b square और ए बी का वैल्यू। देखिए इस सवाल को बेसिक से करोगे तो बहुत कैलकुलेटिव हो जाएगा, क्योंकि दो बार स्क्वायर करने पर आप ए के घात चार प्लस बी के घात चार तक पहुंच सकते हो, एक बार क्यूब करने पर a cube plus b cube तक पहुंच सकते हो, और दोनों से आप कंबाइन करके वैल्यू निकाल सकते हैं वन टू फोर या जीरो में से। बेहतर ऑप्शन ये होगा कि आपके पास एक इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, तो आप यहां पर b को जीरो मान लीजिए। जैसे ही आप b को जीरो मानेंगे, यहां जीरो डाल दिया तो a का वैल्यू आ जाएगा वन, और a zero मतलब a one है b zero है, तो इससे आपका b के घात चार जीरो हो गया, इसमें भी b है जीरो हो गया, b cube zero हो गया, a भी है इसमें भी b है जीरो हो गया, मतलब वैल्यू क्या बचा तो a के घात चार माइनस ए क्यूब बचा, और a का वैल्यू वन है तो वन माइनस वन करोगे इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो यहां से d जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई? चलिए अब मैं इस वीडियो को यहां पर रोकता हूं। तो यहां से हमने जितने भी पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस देखे इस वीडियो में, एक तो पहले मैंने आपको लेटेस्ट पैटर्न में जो SSC के क्वेश्चंस आ रहे हैं वो बताया, फिर हमने वैल्यू पुटिंग से देखा कि बहुत सारे क्वेश्चंस विद इन सेकेंड्स कैलकुलेट हो जाते हैं। तो आपको इस तरीके से भी थिंकिंग को डेवलप करना है। कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस बचे हुए हैं, उसको मैं एक फाइनल वीडियो और आएगा algebra का पार्ट फोर वीडियो जिसमें कवर कर लूंगा, ठीक है। और कुछ रिवीजन के तौर पे भी कुछ सवाल मैं पार्ट फोर वीडियो में आपको करवाऊंगा, ताकि देखते हैं कि अगर पहले part one, part two, part three में आपने कुछ अगर सीखा है तो क्या वो पार्ट फोर में आपको याद है। तो कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस और कुछ, अ, प्रीवियस जो वीडियोस में हमने कवर किया उसको हम डिस्कस करेंगे पार्ट फोर वीडियो में। चलिए इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूँ। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।